सुप्रभात। संहिता बोध के इस सत्र में उपस्थित सभी विद्यार्थी वर्गों एवं वैद्य जनों को जनों जनों का स्वागत। गत दो सत्रों में ज्वर निदान अध्ययन किया था। उसके बाद यथाक्रम से आज से हम वैद्य Dhananjay Kulkarni सर के साथ ज्वर चिकित्सा का अध्ययन करेंगे। आ, सर का स्वल्प शब्दों में परिचय दिया जाए तो सर का बीएमएस पुणे से और एमडी काय चिकित्सा इस विषय में हुआ है। He has learned Ayurveda from various masters like Vaidya Thomre sir, Vaidya Nanal sir uh, from Pune and Vaidya Karmarkar sir Nashik. He has trained many students to practice Shuddha Ayurveda. He has also worked in cancer research project in TMB Pune. Uh, he has worked as consultant in Punarvasu and Dinanath Mangeshkar Hospital. He has been honored with SD Pade Shastri Karyakarta Puraskar by Vaidya Khadiwale Vaidya Sanshodhan Sanstha Pune. He has delivered various lectures in India as well as abroad. Um, after uh, after his short uh, introduction, I will request sir to start with his session.
नमस्कार। Am I audible?
Yes, sir.
हाँ। Samhitabodh के इस सत्र में फिर से आप सभी का स्वागत है। गत दो सत्रों में हमने ज्वर निदान की चर्चा की थी, उसका अध्ययन किया था। अब हम जैसे बताया गया है कि क्रम से उसके आगे क्या करना है, तो उसके आगे ज्वर की चिकित्सा का अध्ययन करना आवश्यक है। तो ज्वर की चिकित्सा का हम प्रारंभ करेंगे। जैसे हमने सर्वरोग निदान का अध्ययन किया था, उस वक्त देखा था कि एक स्थान खत्म होने के बाद दूसरा स्थान जब प्रारंभ हुआ तो उनका एक दूसरे से क्या संबंध है, इसके बारे में कुछ न कुछ चर्चा की गई थी। तो सेम टाइप ऑफ चर्चा ज्वर ये चिकित्सा स्थान का पहला अध्याय होने के कारण यहाँ भी की गई है। और उसका कारण जैसे मैंने बताया कि रोगमादौ परीक्षेत ततो अनंतरम औषधम, जो इससे पहला स्थान है वो निदान स्थान है, उसमें हम क्या करने वाले हैं, रोगमादौ परीक्षा, रोग की परीक्षा करने वाले हैं। और रोग की परीक्षा करने के बाद क्रम से उसके आगे क्या करना चाहिए, तो उसका उपक्रम करना चाहिए, उसकी चिकित्सा करनी चाहिए। अगर उसकी चिकित्सा नहीं की तो सिर्फ रोग की परीक्षा करके जो कुछ लाभ हमें पाने हम इच्छा करते हैं वो तो नहीं मिलेगा। इसलिए रोगमादौ परीक्षेत ततोनंतरम औषधम, तो रोग की परीक्षा निदान स्थान में बताई। अब रोग के उपक्रम मतलब रोग की चिकित्सा, उनका संप्राप्ति भंग कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में जो कुछ बताना है, हर व्याधि के बारे में जो कुछ बताना है वो उसी क्रम से, क्योंकि जो क्रम निदान स्थान में व्याधियों का फॉलो किया गया है उसी क्रम से यहाँ भी चिकित्सा उन उन्हीं व्याधियों की वर्णन की गई है।
ओके, सो जैसे मैंने अभी बताया कि चिकित्सा क्या है, संप्राप्ति भंग है। So it is always better कि जिस व्याधि की चिकित्सा, जिस व्याधि की चिकित्सा की हम चर्चा करने जा रहे हैं, उस व्याधि की संप्राप्ति के बारे में अगर हमने थोड़ा सा रिब्रश किया तो इट वुड बी बेटर कि जो कुछ हम चिकित्सा तत्व निश्चित करने जा रहे हैं, मतलब जो चिकित्सा तत्व निश्चित किए गए हैं उनका अध्ययन करने जा रहे हैं, उनके बारे में हमें ज्यादा अच्छी तरह से ज्ञान होगा, अच्छी तरह से हम उनको समझ सकेंगे। इसीलिए जस्ट वी विल रिवाइज ज्वर की संप्राप्ति, जिसके बारे में विस्तार से वैद्य लावगणकर जी ने चर्चा की थी। Okay, so we will just brief in within two three minutes. Okay, मलाः तत्र स्वैः स्वैः दुष्टाः प्रदूषणैः आमाशयं प्रविश्य आमम् अनुगम्य पिधाय च स्रोतांसि पक्तिस्थानाच्च निरस्य ज्वलनं बहिः सह तेन अभिसर्पन्तः तपन्तः सकलं वपुः कुर्वन्तो गात्रम् अत्युष्णं ज्वरं निर्वर्तयन्ति ते। सो इट इज द संप्राप्ति। क्या होता है उसमें? मरा मलाः तत्र स्वैः स्वैः दुष्टाः प्रदूषणैः, स्वैः स्वैः प्रदूषणैः दुष्टाः मलाः, स्वैः स्वैः प्रदूषणैः मतलब हमारे उन, हमारे मतलब उनके उन, उनके जो जो प्रदूषण है, प्रदूषण है मतलब प्रकोप करने के कारण है। So it is very clear from this सूत्र कि इस अध्याय में किसी भी व्याधि हेतु का वर्णन नहीं किया गया है। चरक संहिता में व्याधि हेतुओं का वर्णन किया गया है, लेकिन वाग्भट मतलब अष्टांग हृदय में किसी भी व्याधि हेतु का, I am speaking with reference to ज्वर ओनली, ओके, ज्वर के व्याधि हेतुओं का वर्णन नहीं किया गया है, इसलिए स्वही स्वही प्रदूषण ही दुष्टाः मलाः, मलाः इधर, इधर दोष के अर्थ से मल शब्द का प्रयोग किया गया है। तो स्वही स्वही कारण ही स्वही स्वही प्रदूषण ही दुष्टाः, कहाँ उनके प्रदूषण बताए गए हैं? तो निदान स्थान पहले अध्याय में जो कुछ हमने देखा था वहां जो उनके प्रकोपण के हेतु बताए गए हैं उनमें से कुछ न कुछ हेतुओं का संपर्क होने के बाद उनका प्रदूषण हो जाएगा, उनकी दुष्टि हो जाएगी। Okay, so that will be the step number one in the संप्राप्ति ऑफ ज्वर। What will happen after that? आमाशयम प्रविश्य, उसके बाद वो प्रकुपित हुए दोष जो है वो आमाशय में प्रवेश करेंगे। It is very important step, आमाशय में उनका प्रवेश करना। सो इट क्लियरली इंडिकेट्स कि स्थान संश्रय ऑफ दिस पर्टिकुलर संप्राप्ति इज आमाशय। ओके, सो आमाशयम प्रविश्य आमम अनुगम्य, अनु मतलब पश्चात या सह, सो आम के साथ वो क्या करता है, आमाशयम प्रवेश आनुम आमम अनुगम्य, आनो आम के साथ वो गमन करता है। ओके, सो आम की उत्पत्ति होना next important step in this particular संप्राप्ति। तो आम के साथ ये जो दोष है वो क्या करते हैं? अनुगम्य पिधाय च स्रोतांसी। सो नेक्स्ट स्टेप इज स्रोतांसी पिधाय, पिधाय च स्रोतांसी। पिधान करना मतलब उनको आवरित करना, उनको अवरुद्ध करना। किसको अवरुद्ध करना है? स्रोतसों को अवरुद्ध करना। ये नेक्स्ट स्टेप इसमें आती है। अवरुद्ध क्यों करते हैं? इट इज क्लियर, आम के कारण वो अवरुद्ध करते हैं। आम गुरु गुण का है, स्त्यान गुण का है, पिच्छिल गुण का है। तो दोष आम के साथ जब स्रोतसों में फैलने लगेंगे उस वक्त क्या होगा? स्त्यान पिच्छिल गुण के कारण वो वहाँ चिपक जाएँगे और स्रोतोरोग, स्रोतोरोध उत्पन्न हो जाएगा। सो स्रोतांसी पिधाय च। उसके बाद पक्तिस्थानाच्च निरस्य ज्वलनम बहिः। ज्वलनम बहिः निरस्य, ज्वलन मतलब अग्नि, उसको क्या करते हैं? बहिः निरस्य, उसको बाहर खींचते हैं। कहाँ से बाहर खींचते हैं? पक्तिस्थानाच्च। जो पक्ति स्थान है मतलब अग्नि का प्राकृत स्थान है, वहाँ से उस अग्नि को वो बाहर खींचने का काम करते हैं। मतलब जहाँ अग्नि का प्राकृत स्थान है वहाँ अग्नि मंद हो जाता है और जहाँ अग्नि का प्राकृत स्थान नहीं है वहाँ औष्ण्य बढ़ जाता है। ओके, सो <clears throat> ज्वलनम बहिः निरस्य, ये नेक्स्ट स्टेप। उसके बाद क्या हो जाता है? निरस्य ज्वलनम बहिः सह तेन अभिसर्पन्तः। सह तेन अभिसर्पन्तः, उसके साथ वो सारे शरीर में भ्रमण करता है। किसके साथ? उस अग्नि के साथ जिसको उन्होंने, उन्होंने मतलब किन्होंने, दोषों ने अपने स्थान से बाहर खींचा गया है। सो तेन सह सकलम वपुः अभिसर्पन्तः। उसके बाद वो क्या करता है? तपन्तः सकलम वपुः। अगर दोष अग्नि के साथ है और जो अग्नि का स्थान नहीं है वहाँ अगर उनका अभिसर्पण हो रहा है तो क्या हो जाएगा? जहाँ से वो अभिसर्पण कर रहे हैं वह गात्र अति उष्ण हो जाएँगे। Okay, so it will be a natural process. Okay, so गात्रम अत्युष्णम कुर्वन्तः, उसके बाद क्या कुर्वन्तो गात्रम अत्युष्णम ज्वरम निर्वर्तयन्ति ते। और जो ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है जिसको हम ज्वर नाम से संबोधित करते हैं। So if we see the entire संप्राप्ति, हमें क्या दिखाई देता है? चार महत्वपूर्ण स्टेप्स जो है, चार महत्वपूर्ण घटनाएँ जो है वो इस संप्राप्ति में महत्वपूर्ण है। स्वही स्वही प्रदूषण प्रदूषण ही दुष्टाः मलाः। ओके, सो ये तो सभी संप्राप्तियों में कॉमन है। So there is no need to highlight this particular point in this particular संप्राप्ति। सो दूसरी जो स्टेप है आमाशयम प्रविश्य, ये इसमें महत्वपूर्ण स्टेप है क्योंकि सभी व्याधियों में स्थान संश्रय आमाशय नहीं होता है। ओके, सो जब हम चिकित्सा का प्रारंभ करेंगे तो स्थान संश्रय कहाँ है, इसकी ओर ध्यान देना अत्यंत आवश्यक है। Okay, so it is very important step, we have to, मतलब इसकी ओर हमें ध्यान देने की आवश्यकता है। दूसरी बात क्या है, आमम अनुगम्य, इसकी ओर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। स्रोतांसी पिधाय, स्रोतोरोध की उत्पत्ति होना यह भी संप्राप्ति में उत्पन्न होने वाले सबसे महत्वपूर्ण घटना है। सो इसकी ओर भी हमें ध्यान देना है। और जलनम बहिः निरस्य, ज्वलन बाहर होने के कारण जहां उसका प्राकृत स्थान है उसका उस स्थान में अग्नि मंद हो जाता है। उसके बाद सक, तेन सकलम, तेन सह सकलम वपुः अभिसर्पंता, ये कंटिन्यूअसली होने वाली घटनाएं हैं। सो इनकी ओर ध्यान देने के बजाय ये उत्पन्न करने वाले जो चार महत्वपूर्ण पड़ाव है, चार महत्वपूर्ण स्टेप्स है, उनकी ओर ध्यान देने की आवश्यक है। पॉइंट नंबर वन, आमाशय स्थान संश्रय। पॉइंट नंबर टू, आम की उत्पत्ति होना। पॉइंट नंबर थ्री, स्रोतोरोध उत्पन्न होना। और पॉइंट नंबर फोर, अग्नि का हनन होना। हनन होना मतलब अपने, अपने स्थान में उसकी शक्ति कम होना, बल कम होना और अन्य स्थान में उसकी शक्ति बढ़ना, ये चार महत्वपूर्ण स्टेप्स हो जाती है। Now we will come to the first sutra from Chikitsa Sthan. Now we will understand how it is described here. आमाशयस्थो हत्वाग्निम सामो मार्गान् पिधाय यत् विदधाति ज्वरं दोषाः तस्मात् कुर्वीत लंघनम्। प्राग्रूपेषु ज्वरादौ वा बलं यत्नेन पालयन् बलाधिष्ठानम् आरोग्यम आरोग्यार्थः क्रियाक्रमः। क्या हो जाता है यहाँ? आमाशयस्थः हत्वा अग्निम सामो मार्गान पिधाय। जिन चार घटनाओं का, जिन चार स्टेप्स का मैंने यहाँ आपको जहाँ मैंने हाईलाइट किया था, उन्हीं चार महत्वपूर्ण स्टेप्स का उल्लेख इस सूत्र में पहले किया गया है। क्या है? आमाशयस्थः हत्वा अग्निम सामो मार्गान पिधाय च विदधाति ज्वरम दोषाः। दोषाः, जैसे मैंने यहाँ, यहाँ मल शब्द का प्रयोग किया गया है और यहाँ दोष शब्द का प्रयोग किया गया है, तो it is clear it clearly indicate करता है कि मल शब्द का प्रयोग दोष अर्थ से किया गया है। ओके, सो आमाशयस्थ पॉइंट नंबर वन, जो चार मुद्दे बताए वही चार मुद्दे यहाँ बताए गए हैं। यहाँ मुझे, मुझे आपको हाईलाइट क्या करना है, इन चारों महत्वपूर्ण जो पड़ाव है, चार महत्वपूर्ण स्टेप्स है, उनकी चिकित्सा लंघन ही है। दोष अगर आमाशयस्थ है, आमाशयस्थ दोषों की चिकित्सा क्या है? आमाशयस्थ दोषों की चिकित्सा लंघन, पाचन, यही है। हत्वा अग्निम, अग्नि का अगर हनन हो जाता है तो उसकी चिकित्सा क्या है? उसकी चिकित्सा दीपन है, जो कि लंघन में आती है। ओके, साम दोषों की चिकित्सा क्या है? पाचन उनकी चिकित्सा है, जो कि लंघन का एक भाग है, लंघन का एक सब टाइप बताया गया है। मार्गान पिधाय यत, मार्गांक, मार्गों का पिधान करना, आवरण करना, ओके, दोषकृत अग्निहनन और दोषकृत स्रोतोरोध, अगर ऐसी स्थिति है तो इनकी चिकित्सा भी स्रोत शोधन जो कि लंघन चिकित्सा में आती है। मतलब पहला सूत्र हमें बताता है कि द्विविधोपक्रम से कौन सी दिशा में हमें ज्वर की चिकित्सा करनी चाहिए। So it is clearly indicated कि आपकी सभी चिकित्सा जो है वो लंघन की ओर जाने वाली है, अपतर्पण की ओर जाने वाली है, और उसका लॉजिक क्या है? संप्राप्ति में उत्पन्न होने वाली चार महत्वपूर्ण घटनाएँ ज्वर की उत्पत्ति करती है। उन चारों घटनाओं की चिकित्सा हम लंघन से कर सकते हैं। इसीलिए लंघन ये एंटायर चिकित्सा, ज्वर की एंटायर चिकित्सा का महत्वपूर्ण सूत्र है या बेसलाइन सूत्र है जिस दिशा में हमें जाने की आवश्यकता है। नेक्स्ट क्या होता है? अब प्रश्न होता है, ठीक है, एक निश्चित हो गया है कि हमें लंघन की ओर जाना है, तो लंघन कब करना चाहिए, कैसे करना चाहिए और कब तक करना चाहिए? इन प्रश्नों के उत्तर हमें मिलने की आवश्यकता है, हमें सोचने की आवश्यकता है, क्योंकि ऐसा कभी भी नहीं होता है कि एक पॉलिसी डिसाइड की और वो डे वन से लास्ट डे तक, मतलब व्याधि का संप्राप्ति होकर, संप्राप्ति भंग होकर वो स्वस्थ होने तक एक ही चिकित्सा की पॉलिसी चलती रही, ऐसा तो हमेशा नहीं होता है। इसीलिए जब हम एक, एक, एक पॉलिसी डिसाइड करते हैं, चिकित्सा सूत्र निश्चित करते हैं, तो उसके भी उसकी जैसे हमने संप्राप्ति में स्टेप्स देखे वैसे ही चिकित्सा सूत्र के कुछ ना कुछ स्टेप्स होते हैं। सो लंघन when we should start, okay, प्राग्रूपेषु ज्वरादौवा, प्राग्रूप की अवस्था में ही लंघन का प्रारंभ करना चाहिए। ओके, कैसे? मतलब आपके पास रुग्ण, इट इट इज एज्यूम कि आपके पास रुग्ण जब आएगा वो दोषों के विकृत लक्षण दिखाई देने के बाद तुरंत आएगा और आपको वो ज्वर की पूर्वरूपावस्था में है इसका ज्ञान होगा। So it is responsibility of patient as well as vaidya कि वो पूर्वावस्था का ज्ञान हमें पूरी तरह से होने की आवश्यकता है। सो, अगर ज्वर की पूर्व पूर्वरूपावस्था में रुग्ण आता है तो पहले क्या करना चाहिए? लंघन करना चाहिए। समझो वो करने के बाद भी या रुग्ण आपके पास रूपावस्था में आ गया तो अभी आप क्या कर सकते हैं? मतलब पूर्व रूपावस्था में आ गया, आपने लंघन प्रारंभ कर दिया, लेकिन दोषों का बल अगर ज्यादा है और जो कुछ उपक्रम आप कर रहे हैं वो अल्प बल है एज कंपेयर टू प्रकुपित दोष, अगर ऐसी स्थिति है तो संप्राप्ति आगे चली जाएगी।
वो अगर आगे चले जाएगी तो पेशेंट विल लैंड इन रूपावस्था। ओके, सो अगर वो रूपावस्था में लैंड हो जाता है तो क्या करना है? तो रूपावस्था में भी प्राग्रूपेशु ज्वरादौ वा, ज्वरादौ आदौ प्रथमावस्था में, प्रारंभ में, मतलब रूपावस्था के भी प्रारंभ में लंघन ही चिकित्सा करने का विधान है। मतलब पूर्व रूप में और ज्वर की रूपावस्था के प्रारंभ में, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, प्रारंभ में इस शब्द का प्रयोग किया गया है। रूपावस्था की सभी अवस्था में लंघन ही करना चाहिए, ऐसा विधान यहाँ नहीं किया गया है। प्राग्रूपेशु ज्वरादौवा। ओके, सो रूपावस्था में कैसे जाएगा? दो कारण हो सकते हैं। एक तो दोषों का बल ज्यादा है, या पेशेंट लैंडेड, मतलब patient came to you when he landed in रूपावस्था। ओके, इनमें से किसी भी अवस्था में वो, इनमें से किसी भी कारण के कारणवश वो आपके पास आ गया तो भी आपकी चिकित्सा लंघन ही रहनी चाहिए। उसके बाद क्या करना चाहिए? जैसे मैंने बताया कि लंघन करते वक्त क्या करना चाहिए, बलम यत्नेन पालयन। जब आप लंघन चिकित्सा करने जा रहे हैं तो उस वक्त आपको किसकी ओर ध्यान देने की आवश्यकता है? बल की ओर ध्यान देने की आवश्यकता है। बल की ओर ध्यान देने की आवश्यकता क्यों है? बल की ओर ध्यान देने की आवश्यकता क्यों है? क्योंकि हमारा एंटायर चिकित्सा उपक्रम जो है वो बल प्राप्ति के लिए ही है। अगर हम जो कुछ चिकित्सा उपक्रम कर रहे हैं उससे अगर रुग्ण का बल क्षीण होते होता चला गया तो हमारा जो चिकित्सा उपक्रम का उद्देश्य है वही सफल नहीं हो जाएगा। और जो लंघन चिकित्सा हम करने जा रहे हैं वो अपतर्पण करने वाली चिकित्सा है, धातुओं का मतलब धारण रूप धातुओं का, दोष धातु मल तीनों में से जो धारण करने वाले हैं उनका क्षय करने वाली चिकित्सा है। इसीलिए हम चिकित्सा उपक्रम में अगर अपतर्पण की ओर जा रहे हैं तो कितना अपतर्पण हम कर सकते हैं? उतना ही करना चाहिए जिससे ज्यादा बलक्षय ना हो। बलम यत्नेन पालयन, बल की रक्षा करते करते, मतलब ज्यादा बलक्षय हो ऐसा ही, ऐसा कहना भी ठीक नहीं होगा, बल क्षीण ना हो इसके लिए ही प्रयास करने चाहिए। ओके, सो बलम यत्नेन पालयन। ओके, मतलब द अपर लिमिट कब तक लंघन करना चाहिए? आबल या बलक्षय ना हो, इस यहाँ तक लंघन करने की आवश्यकता है। कैसे हम आगे देखेंगे। सो यहाँ ये क्यों करना है? जैसे मैंने बताया कि बल ये हमारे चिकित्सा क्रम का उद्देश्य है, उद्देश्य है। ओके, तो बलाधिष्ठानम आरोग्यम, आरोग्यार्थः क्रियाक्रमः, क्रियाक्रम चिकित्सा है।
क्रियाक्रम का उद्देश्य क्या है? आरोग्य है। और आरोग्य का अधिष्ठान क्या है? बल है। ओके, सो ए का अधिष्ठान बी है और सी का उद्दिष्ट अगर बी है तो सी का उद्दिष्ट ए भी होता है। ओके, जैसे मैंने बताया कि आरोग्य का अधिष्ठान बल है और आरोग्य ये क्रियाक्रम यानी चिकित्सा का उद्दिष्ट है, मतलब इनडायरेक्टली चिकित्सा का उद्दिष्ट, चिकित्सा का साध्य क्या हो गया? चिकित्सा का साध्य बल प्राप्ति करना ही हो गया। मतलब अगर जो कुछ चिकित्सा उपक्रम हम कम कर रहे हैं वो बल क्षीण करने वाले हैं, तो उन चिकित्सा क्रमों को शुद्ध चिकित्सा ऐसा नामाभिमान, नामाभिधान करना ठीक नहीं होगा। ओके, इसीलिए क्या कहा गया है कि आपको उसी वक्त तक, उस पॉइंट तक ही अपतर्पण करना है, उस पॉइंट तक ही लंघन करना है जब तक बल उसका ठीक है, बल क्षय प्रारंभ नहीं हो, हो रहा है, या मतलब बल की रक्षा करते करते आपको लंघन करने की आवश्यकता है। So it should be very clear कि क्या करना है, लंघन करना है, क्योंकि चार महत्वपूर्ण संप्राप्ति में उत्पन्न होने वाली घटनाओं की चिकित्सा लंघन से की जाती है। वो करते वक्त क्या करना है, तो हमें बल की रक्षा करनी है, क्योंकि आरोग्य का वो अधिष्ठान है जो कि चिकित्सा का साध्य है। Okay, so now we will move to next point. जो हम लंघन करने जा रहे हैं उससे क्या होगा, उससे हमें फल क्या मिलेगा, उस फल की चर्चा नेक्स्ट सूत्र में की गई है। लंघन ही क्षपिते दोषे दीप्तेग्नौ लाघवे सति स्वास्थ्यम क्षुत त्रुट रुचि पक्ति बलम ओजश्च जायते। इतनी फलश्रुति, इतने सारे लाभ जब हम लंघन करेंगे तो उत्पन्न होते हैं। क्या फर्स्ट क्या है? लंघन ही क्षपिते दोषे, दोषों का क्षपण हो जाता है। दोषों का क्षपण क्यों हो जाता है? जब हम लंघन करते हैं, ग्रहणी का एक सूत्र आपको शायद याद होगा, जब हमने ग्रहणी का अध्ययन मेरे ख्याल से बहुत दिन हो गए, लेकिन ग्रहणी का अध्ययन भी किया था। तो दोष क्षय ये लंघन से हो जाता है, हो जाता है। अग्नि आहारम पचति दोषान आहार वर्जिता। ओके, जब आहार हम नहीं देंगे तो क्या करेंगे, अग्नि क्या करेगा? अग्नि क्षपण करेगा, क्षय करेगा। किसका क्षय करेगा? दोषों का क्षय करेगा। सो अगर दोष वृद्ध अवस्था में है, प्रकुपित अवस्था में है, तो दोष क्षय करने के लिए लंघन ये चिकित्सा है। सो दोषों का क्षपण होगा लंघन के कारण। उसके बाद क्या हो जाएगा? उसके बाद लंघन ही क्षपिते दोषे दीप्तेग्नौ, अग्नि की दीप्ति हो जाएगी। क्यों हो जाएगी? यहाँ अग्नि मंद जो हुआ है वो आम के कारण हुआ है, दोषों के कारण हुआ है। आमावरित या दोषावरित अग्नि, ऐसी यहाँ स्थिति है।
दोषों का आवरण, इसके लिए वो उसका छन्नत्व है। ओके, मतलब अग्नि के ऊपर दोषों का और आमों का, आम का आवरण है, इसलिए अग्नि, अग्नि प्रदीप्त नहीं है, इसलिए वो अपन, अप, अपनी जो क्षमता है उस क्षमता के अनुसार काम नहीं कर रहा है। इसीलिए अगर अग्नि दीप्ति करनी है तो दोषों का और आम का जो आवरण अग्नि पर है उसको हमें दूर करने की आवश्यकता है, और वो भी क्या करेगा, लंघन से वो दूर हो जाएगा। लंघन से पाचन हो जाएगा तो पाचन के बाद आम का क्षय हो जाएगा, दोषों का क्षय हो जाएगा और आवरण कम होने के बाद अग्नि अपने आप प्रदीप्त हो जाएगा। उसके बाद क्या हो जाएगा, लाघवे सती, लाघव उत्पन्न हो जाएगा। कहा, सारे शरीर में लाघव उत्पन्न हो जाएगा। क्यों लाघव उत्पन्न हो जाएगा? आम वृद्ध होने के कारण और आम गुरु होने के कारण गौरव उत्पन्न होता है। तो जब हम लंघन करेंगे तो आम का क्षय होने के बाद, आम का पाचन होने के बाद गौरव कम हो जाएगा और लंग, लाघव प्रचिति, लाघव संज्ञा रुग्ण को प्रतीत होगी। उसके बाद क्या हो जाएगा, स्वास्थ्यम, स्वास्थ्य की अनुभूति उस रुग्ण को होगी। स्वास्थ्य की अनुभूति होगी मतलब क्या होगी, प्रकृति स्थापन। प्रकृति स्थापन, अब मैं, मैं, मेरा सब कुछ ठीक चल रहा है, ये जो अनुभूति है वो अनुभूति रुग्ण करेगा। उसके बाद क्या हो जाएगा, अग्नि दीप्ति हो जाएगी। तो अग्नि दीप्ति होने के बाद what will be the next step, क्षुद्बोध हो जाएगा। जब तक अग्नि प्रदीप्त नहीं होता तब तक क्षुद्बोध नहीं हो जाएगा। तो क्षुद्बोध क्यों होगा, आमपचन होने के कारण। उसके बाद तृष्णा की उत्पत्ति हो जाएगी। तृष्णा की उत्पत्ति भी क्या हो, क्यों हो जाएगी, आम का पचन होने के बाद, आहार पूर्ण पचन, आहार का पूर्ण पचन होने के बाद जो जो लक्षण उत्पन्न होते हैं वह जिसका वर्णन किया है, क्षुधा और तृष्णा उत्पन्न हो जाते हैं। जब पहला लिया हुआ आहार पूर्ण मात्रा में पच जाता है, मतलब आम जब पूरी तरह से पाचित हो जाता है, उसका क्षय हो जाता है, तो क्षुत और त्रुट इनकी उत्पत्ति हो जाती है। उसके बाद पकती ही पाक, किसका पाक हो जाएगा, आम का पाच हो, पाक हो जाएगा। बल, बल मतलब उत्साह की वृद्धि हो जाएगी। उत्साह की वृद्धि को क्यों हो जाएगी? हमेशा हम एक गलती करते हैं कि we always try to correlate बल ओनली विद धातु क्षय अवस्था, विच इज नॉट ट्रू. बल क्षीण होना भिन्न भिन्न अवस्थाओं में हो जाता है। लेट्स टेक एग्जाम्पल, आम की वृद्धि हो जाती है तब बल का क्षय हो जाता है, दोषों की वृद्धि हो जाती है तब बल का क्षय हो जाता है, और धातुओं की भी क्षयावस्था आती है तो बल का क्षय हो, हो जाता है। सो अगर पहली दो अवस्थाएं देखी तो बल को प्राप्त करने के लंघन की आवश्यकता होती है, संतर्पण की आवश्यकता नहीं होती है। और जो लास्ट पॉइंट मैंने बताया धातु क्षयावस्था जन्य अबलत्व, उसी अवस्था में सिर्फ संतर्पण की आवश्यकता होती है। सो आम के कारण अगर बल क्षय हुआ है, दोष वृद्धि के कारण अगर बल क्षय हुआ है, तो लंघन ही चिकित्सा है जो बल की वृद्धि करेगी।
ओके, सो यहाँ बलक्षय क्यों हुआ है? आम के वृद्धि के कारण हुआ है। तो डेफिनेटली लंघन के कारण उत्साह बढ़ेगा, बल की वृद्धि होगी। और ओजो की ओज, ओजश्च जायते, ओज की वृद्धि हो जाएगी। मतलब क्या? धातुओं की सारता, मतलब जब आम उत्पन्न हो जाएगा, मतलब अग्नि अच्छे तरह से काम नहीं करेगा तो साररूप धातुओं की उत्पत्ति नहीं होगी। जब आम का पचन हो जाएगा, अग्नि प्रदीप्त हो जाएगा और अग्नि प्रदीप्त होने के बाद सारवान धातुओं की निर्मित होना प्रारंभ हो जाएगा, तो जो कुछ उत्पन्न होगा वो सारवान होने के कारण ओज की भी वृद्धि हो जाएगी। सो लंघन करने के बाद इतने सारे फल, लंघन ही क्षपिते दोषे दीप्ते अग्नौ लाघवे सति स्वास्थ्यम क्षुत रुचि पक्ति बलम ओजश्च जायते, इतने सारे फल हमें लंघन से प्राप्त होने वाले हैं। So it is our duty कि जब हम लंघन करने वाले हैं तो ये लक्षण, ये फल हमें मिले हैं या नहीं मिले हैं, इसकी ओर हमें ध्यान देने की आवश्यकता है। जैसे मैंने बताया कि लंघन, लंघन शब्द का अर्थ क्या लेना चाहिए, मैंने आपको बताया कि ये आपको एक विविधोपक्रम में से एक उपक्रम की ओर ले जा रहा है। लेकिन कुछ टीकाकारों ने लंघन शब्द को रेस्ट्रिक्ट किया है, मर्यादित किया है कि यहाँ लंघन सिर्फ कुछ गड़बड़ है। कुछ टीकाकारों ने लंघन शब्द का अर्थ मर्यादित कर दिया है, रेस्ट्रिक्ट किया है कि लंघन का अर्थ यहाँ सिर्फ उपवास, आहार वर्ज, इतना ही मर्यादित किया है। लेकिन जब आप नेक्स्ट सूत्र पर जाएँगे तो you will come to know कि ये इतना मर्यादित नहीं देता है, मर्यादित नहीं दिखाई देता है। सो इसीलिए नेक्स्ट स्टेप ऑफ चिकित्सा इज वमन। कब वमन करना चाहिए? तत्र उत्कृष्टे समुत्क्लिष्टे कफप्राये चले मले सभृल्लास प्रसेक अन्नद्वेष कास विसूचिके सद्यो भुक्तस्य संजाते ज्वरे सामे विशेषतः वमनम वमनार्हस्य शस्तम। कब करना चाहिए? डिटेल्स इसमें बताए गए कि किस अवस्था में वमन करने की आवश्यकता है। यहाँ वमन करने का विधान किया गया है, इसलिए मैं कहता हूं कि जो लंघन शब्द का प्रयोग पहले किया गया है उस लंघन का अर्थ सिर्फ अनाहार, आहार वर्जन इतना मर्यादित करना आवश्यक नहीं है। आगे उसके बारे में भी चर्चा की गई है। ओके, सो लंघन का प्रारंभ जब हम करेंगे तो वमन भी लंघन का एकादश रूप लंघन है, तो एकादश एकादश रूप लंघन में से वमन कब करना चाहिए इसके बारे में चर्चा यहाँ की गई है। क्या चर्चा की है? पहला ही, पहली जो लाइन है वो क्या बताती है? वो अवस्था बताती है।
किसकी अवस्था? दोषों की अवस्था का वर्णन करती है। तत्र उत्कृष्टे समुत्कृष्टे कफप्राय चले मले, मतलब क्या? उत्कृष्टे मले, समुत्कृष्टे मले, कफप्राय मले, चले मले, अगर ऐसी स्थिति है तो वमन करने की आवश्यकता है। उत्कृष्टे मले, उत्कृष्टे मले मतलब अति प्रभूते मले, अत्यधिक मात्रा में मल है, ये क्या इंडिकेट करता है? बहुदोषावस्था इंडिकेट करता है। अगर दोष अल्प मात्रा में है तो वमन की ओर जाने की आवश्यकता क्या है? सिर्फ पाचन मतलब लंघन, लंघन मतलब अनाहार रूप लंघन करेंगे तो भी दोषों का पचन हो जाएगा। लेकिन अगर दोष उत्कृष्ट है, उत्कृष्ट है मतलब अति प्रभुत है, गुण कर्म गुण कर्म लक्षणतः अत्यधिक है, अगर ऐसी स्थिति है तो उस अवस्था में सिर्फ अनाहार करके आप दोषों पर विजय पा नहीं कर सक, नहीं पा सकेंगे। इसलिए वहां क्या करने, कर, करने की आवश्यकता है? शोधन करने की आवश्यकता है। समुत्क्लिष्टे मले, अगर दोष समुत्क्लिष्ट है, समुत्क्लिष्ट है स्वस्थान चलित है, मतलब अपने स्थान से चलित होकर के वो बहिः प्रवृत्त हो रहे हैं, अगर ऐसी स्थिति है तो ही यहाँ वमन करने की आवश्यकता है। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि दोष उत्क्लिष्ट अवस्था में होना ये ज्वर में वमन देने के लिए अत्यंत आवश्यक अवस्था है। क्यों? क्योंकि यहाँ रुग्ण वमन ज्वर से पीड़ित है। So it is not possible to perform पूर्व कर्म, स्नेहन स्वेदन वगैरह जो पूर्व कर्म है वो करने के बाद वमन करेंगे, ये तो असंभव है। सो, यहाँ जो दिखाई देता है वो सद्यो वमन की अवस्था है, और सद्यो वमन हम उसी वक्त दे सकते हैं, सद्य शोधन हम उसी वक्त कर सकते हैं जब दोष उत्क्लिष्ट हो। जो पूर्व कर्म से हम उनको उत्क्लिष्ट करने का प्रयास करते हैं वो प्रयास करने के सिवा ही अगर दोष उत्क्लिष्ट अवस्था में है तो there is no need of पूर्व कर्म। ओके, जो हम पूर्व कर्म करने के बाद साध्य करने की अपेक्षा करते हैं वो अगर उस अवस्था में ही आ गया है तो without that we can directly go for the शोधन। ओके, सो इसी का वर्णन यहाँ किया गया है, समुत्क्लिष्टे मले स्व मतलब स्वस्थान चलिते मले। ओके, कफप्राय मले, जैसे कि हमने संप्राप्ति में देख लिया है कि ज्वर है एक उत्पन्न से, एक दोष से उत्पन्न होने वाला व्याधि नहीं है, तीनों दोष मिला करके ज्वर की उत्पत्ति करती है, क-, करते हैं। लेकिन कफप्राय मले अगर उसमें कफप्राय, कफ की अधिक, कफ अधिक होने वाली संप्राप्ति हो, मतलब कफज ज्वर हो और संसर्गार सन्निपात हो तो उसमें कफ का अधिक्य हो, अगर ऐसी स्थिति है तो उसमें ज्वर वमन देने की आवश्यकता है। उसके बाद चले मले, शिथिल मल, चलमल मतलब शिथिल, अगर वो स्त्यान गुण के कारण, मृत्स्न गुण के कारण स्रोतसों को चिपक गए हैं, वहां से उनको निकालना अत्यंत आवश्यक है, लेकिन पूर्वकर्म के बिना अगर आव-, हम उनको निकाल नहीं सकेंगे तो जो कुछ वमन उपक्रम हम करेंगे वो निष्फल हो जाएगा।
इसीलिए उन, वो वहाँ नहीं चिपके हैं, चलावस्था में है, इसको देख लेना भी अत्यंत आवश्यक है। सो दोषावस्था में कौन-कौन सी, मतलब ये चार महत्वपूर्ण अवस्थाएँ हैं जो हमें वमन का निर्णय करने के पहले देखनी चाहिए। दोष बहु में, प्रभूत मात्रा में है, मतलब बहुदोषावस्था है, दोष उत्कृष्ट अवस्था में है, कफप्राय है और चलावस्था में है। ये अगर दोषावस्था में देख लिया, so that will be the ideal condition for Vaman. उसके बाद क्या वर्णन किया है? सवृल्लास प्रसेक अन्न द्वेष कास विसूचिके, मतलब इन लक्षणों के साथ रुग्ण अगर आता है, मतलब ये लक्षण उसमें उत्पन्न होते हैं, वृल्लास उत्पन्न होता है। वृल्लास क्या करता है? उद्वमनम इव अनुभव, वमन हो रहा है ऐसा अनुभव रुग्ण करता है। What does it indicate? It indicate कि दोषों को बाहर जाने की इच्छा है, उनको सिर्फ आपको पुश करना है। आप इतना करेंगे तो वो दोष बाहर जाएँगे और रुग्णों को स्वास्थ्य की अनुभूति होगी। ओके, सो इट इंडिकेट्स कि वो वृल्लास कब होता है? दोष जब हृदयस्थ होते हैं, तो हृदय क्या है? आमाशय का द्वार है, वो द्वार तक आ गए हैं, सिर्फ उनको बाहर निकल देना है। प्रसेक अगेन सेम उत्कृष्ट अवस्था, मतलब वो अपने आप पानीयश्चैव निष्ठिवनम, मतलब बार बार बाहर निकलने की, निकालने की इच्छा होती है। वमन मतलब वामक द्रव्य देने के बाद जो लक्षण उत्पन्न होते हैं इनको, उनको देख लेंगे तो उसमें भी ये दो लक्ष, ये दो लक्षणों का वर्णन किया गया है। ओके, अन्न द्वेष ये कफाधिक का लक्षण है, कास कफाधिक का लक्षण है, विसूचिक ये चलमल का लक्षण है। ओके, मतलब आलसक ये विबद्ध मल का लक्षण है, विबद्ध मल से उत्पन्न होने वाला व्याधि है, और विसूचिका आमावस्था में भी चलमल होने का उदाहरण है। सो अगेन ये जो लक्षण बताए गए हैं वो दोषों की जो अवस्थाएँ बताई गई है उनके निदर्शक है। मतलब वृल्लास प्रधान है, प्रसेक प्रधान है, अन्न द्वेष है और कास और विसूचिका ये लक्षण उत्पन्न हुए है, ऐसी अगर स्थिति है तो वमन देने की आवश्यकता है। उसके बाद ज्वर की कौन सी अवस्था होनी चाहिए? सद्यो भुक्तस्य संजाते ज्वरे, मतलब ज्वर कब उत्पन्न होता है? सद्यो भुक्तस्य संजाते, खाने के बाद, भोजन के बाद ज्वर की उत्पत्ति हो जाती है। और उसके बाद क्या है? सामे विशेषतः, सामावस्था में उसका वमन करने का विधान है। मतलब दोषों की ये अवस्था हो, ये लक्षण अगर रुग्ण दिखाता है और ज्वर की ये अवस्था हो तो हमें वमन की ओर जाने की आवश्यकता है। लेकिन उसके पहले एक महत्वपूर्ण और एक कंडीशन दी है, वमनम वमनार्हस्य, जो रुग्ण वमन के लिए अर्ह है।
अभी तक ये जो तीन अवस्थाएँ देखी, दोषों की अवस्था, ज्वर की अवस्था और लक्षण, ये रोग रोग की अवस्थाओं का ज्ञान हो गया। लेकिन जब हम शोधन का, वमन का निर्णय करेंगे तो सिर्फ़ रोग की ओर देख करके निर्णय करने की आवश्यकता नहीं है। अगर हम वो करेंगे तो वो बड़ी भूल होगी। तो हमें रुग्ण की ओर भी ध्यान देना चाहिए। सो रुग्ण की ओर जब ध्यान देंगे तो हमें क्या करना क्या देखना चाहिए? वो रुग्ण वमन के लिए अर्ह है या नहीं है? अब प्रश्न उठता है कि ऐसी कौन सी अवस्था हो गई कि वो नहीं होगी? अरे इन सब अवस्थाओं में मतलब रोग और दोषों की अवस्था में रुग्ण बैठता है, लेकिन रुग्ण ही वमन के लिए अर्ह नहीं है, ऐसा हो सकता है क्या? हो सकता है, समझो बाल है, समझो वृद्ध है, समझो गर्भिणी है, समझो अबल है, समझो सुकुमार है, ऐसी बहुत सारी अवस्थाएँ हैं जहाँ रोगावस्था शोधन के लिए आपको इंडिकेट कर रही है, फिर भी रुग्णावस्था अनुकूल ना होने के कारण आप वमन या अन्य शोधन क्रम नहीं कर सकते। So it is very important to not only concentrate on any one side, मतलब रोगावस्था, बट रोगावस्था एंड रुग्णावस्था दोनों की ओर हमें ध्यान देने की अत्यंत आवश्यकता है। सो इट इज़ अ, मतलब ये अवस्था है, इस अवस्था में वमन दे दिया तो रुग्ण को स्वास्थ्य की उत्पत्ति हो जाएगी। अब यह प्रश्न उठता है कि अगर इस अवस्था में आपने वमन नहीं दिया तो क्या हो जाएगा? अन्यथा वमने दोषः। इस अवस्था के विपरीत अवस्था में आपने वमन का प्रयोग किया तो क्या क्या हो जाएगा? कुर्यात अन्यथा श्वास, अतिसार, सम्मोह, वृद्रोग, विषमज्वरान। इतने उपद्रव अगर आपने अन्यथा वमन किया, अयोग्य अवस्था में वमन किया तो उत्पन्न हो जाएँगे। क्या उत्पन्न हो जाएगा? श्वास उत्पन्न हो जाएगा। क्यों उत्पन्न हो जाएगा? दोष अगर अनुत्कृष्ट है, अनुत्कृष्ट है मतलब बहु नहीं है, अति प्रभूत नहीं है, ऐसी अगर स्थिति हो और वमन का प्रयास किया तो क्या हो जाएगा? जो कुछ दोष है वो सिर्फ़ उत्क्लिष्ट हो जाएँगे और उत्क्लिष्ट होने के कारण वायु का मार्गावरोध होगा, मार्गावरोध होने के कारण श्वास की उत्पत्ति हो जाएगी। अतिसार क्यों उत्पन्न हो जाएगा? दोष समझो अल्प मात्रा में उत्क्लिष्ट है, उत्क्लिष्ट है लेकिन अल्प मात्रा में उत्क्लिष्ट है और पूरी तरह से आपको शोधन करने में सफलता प्राप्त नहीं हुई तो क्या हो जाएगा? संद उत्पन्न हो जाएगा। संद उत्पन्न, संद मतलब क्या हो जाएगा? आप्यांश बढ़ेगा जो अग्नि के विपरीत है। ओके, सो अग्नि नाश करेगा, अग्नि नाश करेगा तो अतिसार की उत्पत्ति हो जाएगी। सम्मोह क्यों उत्पन्न हो जाएगा? दोष अगर अल्प मात्रा में है, शुष्क है, और आपने वमन के लिए तीक्ष्ण औषध, मतलब शोधन करने के, शोधन करने वाले जो द्रव्य है वो तीक्ष्ण गुण वाले होते हैं क्या? होते हैं। शोधने तीक्ष्ण, तीक्ष्ण गुण का काम ही है शोधन करना। सो आपको अगर वमन करना है तो तीक्ष्ण गुणयुक्त द्रव्यों की आवश्यकता है। सो उन द्रव्यों का आप जब प्रयोग करेंगे और दोष अगर अपने आप ही शुष्क है तो उस अवस्था में क्या होगा, वो ऊर्ध्व प्रवृत्त हो जाएँगे। सॉरी, तीक्ष्ण औषध अगर तीक्ष्ण औषधों का हम प्रयोग करेंगे तो उसके बाद क्या हो जाएगा, धातुओं का क्षय हो जाएगा। और धातुओं का क्षय होने के कारण सम्मोह उत्पन्न हो जाएगा। प्राय क्षय किसका होगा, रस का होगा, तो सम्मोह उत्पन्न हो जाएगा। उसके बाद रुद्रोग, उसी अवस्था में सम्मोह के बाद भी अगर वही चलता रहा तो दोष ऊर्ध्व प्रवृत्त हो जाएँगे, और जब वो ऊर्ध्व प्रवृत्त हो जाएँगे तो रुद्रोग की उत्पत्ति हो जाएगी। और सबसे महत्वपूर्ण जो उपद्रव है वो विषमज्वर है। क्यों? अल्प दोष निर्हरण हो जाएगा, अल्प में स्वल्प दोष अनिर्हरण, जो दोष है उनका निर्हरण पूरी तरह से ठीक तरह से नहीं होगा, अल्प मात्रा में होगा, तो जो अल्प दोष शेष रह गए, रह गए हैं वो क्या करेंगे, वो अन्य अन्य स्रोतों में जाकर बैठ जाएँगे। उनका बल क्या है, उनका बल तो अल्प है, वो अपने आप तो व्याधि की उत्पत्ति नहीं कर सकते क्योंकि उनका दोष, उनका बल अल्प है, लेकिन किसी और कारणों का अगर उनको सहयोग मिलता है तो वो दोषों की, रोग की उत्पत्ति करेंगे। Okay, so this is particular संप्राप्ति ऑफ विषमज्वर। सो अगर ऐसी स्थिति आती है तो वो विषमज्वर उत्पन्न करेंगे। तो इतने दोष अगर हमने अस्थान, ये बताने की आज आवश्यकता है, क्योंकि जब हमारे पास रुग्ण आते हैं तो always we try to see कि वो किस किस शोधन की अवस्था में बैठता है। So we try to fit that particular patient in any particular शोधन अवस्था। It should not be our target. Our target is to, मतलब जो उस अवस्था में उचित है, योग्य है, उस अवस्था, उस अवस्था के अनुरूप चिकित्सा का चयन करना। हमने शोधन दिया, उसके बाद ही हम उनको, उसको ठीक कर सकेंगे। ऐसा नहीं है सिर्फ शुंठी दिया और रुग्ण ठीक हो गया, ऐसा भी हो सकता है। व्हाट इज इंपॉर्टेंट, अवस्था निश्चित इज मोर इंपॉर्टेंट। सो जैसे मैंने बताया कि लंघन दोष अगर बहु है, उत्क्लिष्ट है, जो अवस्थाएँ बताई वो अगर उपस्थित है तो हमें शोधन रूप लंघन की ओर जाना चाहिए, वमन करना चाहिए। क्योंकि क्या, अरे आमाशय में दोष है तो क्या विरेचन देंगे या बस्ती देंगे? आमाशय से दोष है तो वमन ही करेंगे। वो अगर अन्यथा वमन किया तो इतने दोष उत्पन्न हो जाएँगे। Now we will come to the next point, that is वमन योग।
अगर वमन करना है तो कौन कौन से साधन हमारे साथ उपलब्ध है? पिप्पली भीर्युतान गालान कलिंग ही मधुके नवा उष्णाम्बसा समधुना पिपेत सलवणे नवा पटोल निम्ब कर्कोट वेत्र पत्रोदके नवा तर्पणेन रसेन ईक्षोः मद्यैः कल्पोदितानि वा वमनानि प्रयुञ्जीत। Last point is very important, बलकाल विभागवित। मतलब इतने जो वमन योग हमने बताए गए हैं वो बलकाल विभाग, बल काल विभागवित, और बल और काल का ज्ञान जिसको है उसने इन दो मुद्दों का विचार करके, दो महत्वपूर्ण जो पॉइंट्स है बल और काल, इनका विचार करके इनमें से योग्य उचित योग का चयन करना है और उसके सा-, उसकी सहायता से वमन करना है। मतलब व्हाट इज इंपॉर्टेंट, इनमें जो हमें चयन करना है उसके लिए क्राइटेरिया क्या है? क्राइटेरिया बल और काल है। It is very important. So हम कुछ ना कुछ डिफ्रेंसिएशन करने का प्रयास करेंगे। सभी योगों का नहीं किया है। पहला योग क्या है? पिप्पली भीर युतान गालान। पिप्पली और मदन फल, इनको गालान का मतलब है मदन फल। पिप्पली और मदन फल इनका एकत्रित मतलब मिश्रण करके वमन देना है। इन दोनों गुणों की ओर देख लेंगे तो शीत रूक्ष ऐसा काल हो और रुग्ण मतलब दोषों का बल मध्यम हो, रुग्ण का बल मध्यम हो, अगर ऐसी स्थिति है तो हम पिप्पली और मदन फल का प्रयोग कर सकते हैं। इंद्रिय और मदन फल स्निग्ध उष्ण काल है और मध्यम या उत्तम बल है, अगर ऐसी स्थिति है, मैं जो ये इन्फरेंस निकाल रहा हूं वो ये जो द्रव्य है उनके गुणों के आधार पर निकाल रहा हूं। आप, आपको अगर कुछ शंका है तो आप इनके गुणों की ओर देखे, देखेंगे तो आपको ठीक तरह से समझ में आएगा कि ऐसा इन्फरेंस मैं क्यों निकाल रहा हूं। ओके, सो इंद्रिय और मदन फल जब स्निग्ध और उष्ण काल हो, मध्यम बल हो या उत्तम बल हो या मध्यम या उत्तम बीच वाला, बीच वाली अवस्था हो, तो उसमें इंद्रिय और मदन फल का प्रयोग कर सकते हैं। यष्टि मधु और मदन फल उष्ण और रूक्ष काल है, अल्प बल रुग्ण है, अल्प, अल्प बल रुग्ण है, तो ऐसी स्थिति में हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। उष्णोदक और मदन फल शीत काल है, उत्तम बल है, क्योंकि सिर्फ मदन फल से जब हम वमन करेंगे तो कंपैरेटिवली तीक्ष्ण शोधन होगा, उत्तम शोधन होगा, तो रुग्ण का बल अगर उत्तम है तभी अगर हम सिर्फ मदन फल का प्रयोग करेंगे तो विदाउट एनी हानि वमन अच्छी तरह से हो जाएगा। उसी तरह लवण और मदन फल, लवण का प्रयोग करेंगे अगर दोष सख्त है, विबद्ध है और उस अवस्था में मतलब निकालने के लिए बाकी जो अवस्था है वो ठीक है, लेकिन दोष अल्प मात्रा में सख्त है, तो लवण का प्रयोग करेंगे तो अपने आप बाहर जाएंगे। तर्पण और मदन फल, किसी तर्पण और मदन फल का प्रयोग करें कब? जब रुग्ण दुर्बल हो, लेकिन दुर्बलत्व इतना ना हो कि हम शोधन का उपक्रम ही ना करें, लेकिन हमें ध्यान देने की आवश्यकता है। ऐसी अगर स्थिति है तो तर्पण और मदन फल के साथ हम वमन कर सकते हैं, इक्षुरस और मदन फल सेम अवस्था में कर सकते हैं, मद्य और मदन फल अगर मद्य नित्य रुग्ण है तो अगर उसका ही प्रयोग अगर वमन के लिए किया तो that will give a better output. Okay, और last point is more more important. क्या लास्ट पॉइंट बढ़ेगा बताया गया है? कल्पोदितानी, मतलब इतने ही सिर्फ कल्प उपलब्ध नहीं है जिनकी सहायता से वमन करना है। कल्प स्थान में अन्य जो जो कुछ वमन योग बताए गए हैं उनमें से जो आपको युक्त लगे, जो आपको योग्य लगे, उसका प्रयोग आप यहाँ कर सकते हैं। सो वमन is over. Now after Vaman what should be done? विशोषण। विशोषण का मतलब क्या है देखेंगे। कृते अकृते वा वमने ज्वरी कुर्यात विशोषणम दोषाणाम समुदीर्णानाम पाचनाय शमाय च। कृते अकृते वा वमने मतलब आप वमन करें या वमन ना करें, मतलब वमन करे तो भी आपको विशोषण की ओर जाना है और आप वमन ना करें तो भी आपको विशोषण की ओर जाना है। मतलब इट इज क्लियर इंडिकेशन कि अगर बहुदोष है तो वमन के बाद विशोषण की ओर जाइए, दोष अल्प है तो वमन के सिवा विशोषण की ओर जाइए। सो इट इज क्लियर. कृते अकृते वा वमने ज्वरी कुर्यात विशोषणम। वो विशोषण क्या करेगा? दोषाणाम समुदीर्णानाम पाचनाय शमाय च। वो समुदीर्ण जो दोष है उनका क्या करेगा? पाचन और शमन करेगा। जिसके बारे में हमने पहले चर्चा की है। वो पाचन पा, पाचन क्यों करेगा? लंघन है, जो आम है वो बाहर जाएगा, सिर्फ लंघन अन्नवर्ज किया तो भी क्या हो जाएगा? पाचन हो जाएगा। तो दोनों अवस्था में आम का पाचन हो जाएगा, आम कम हो जाएगा। और जैसे मैंने पहले ही बताया दोषों का क्षय कैसे हो जाएगा, तो दोष कम हो जाएंगे। ओके, और मतलब सामदोष पाचन और सिर्फ सामन मतलब आम पूरी तरह से निराम हो गए हैं फिर भी उनका शमन करना ही है। ओके, सो विशोषण की ओर हम जब जाएंगे तो आइदर हम पाचन की ओर जाएंगे, मतलब आवर टारगेट वुड बी पाचन और दोष शमन और बोथ। ओके, मतलब अल्प अल्प सामावस्था है, अगर ऐसी स्थिति है तो हमें क्या करना चाहिए? पहले हमारा टारगेट विशोषण का पाचन होगा और उसके बाद दोष शमन होगा। सो यहां विशोषण का अर्थ जो है वो पूर्णतः अन्नवर्जन है। ओके, सो पहले लंघन शब्द का जो प्रयोग किया है वो उपक्रम का निदर्शक है और यहाँ विशोषण जो शब्द प्रयोग ये वन मोर इंपॉर्टेंट थिंग, यहाँ विशोषण शब्द का प्रयोग किया है, सिर्फ अन्नवर्ज उपवास शब्द का प्रयोग नहीं किया है। विशोषण मतलब शुष्क, रूक्षण की ओर जा रहा है। मतलब देखिए हमारा मतलब पहले लंघन बताया, ओके, लंघन के बाद अब वो रूक्षण की ओर किंचित जा रहे हैं। Okay, it is very important, किंचित रूक्षण की ओर जा रहे हैं, पूरी तरह से रूक्षण की ओर मैं नहीं कह रहा हूं, क्योंकि ज्यादा रूक्षण हो जाएगा तो क्या उत्पन्न होता है वो आगे वर्णन उसका किया गया है। ओके, लेकिन what I want to highlight, कफ प्रायमल है, आमावस्था है, आम और कफ दोनों के गुण बहुत मिले जुले हैं, तो उस अवस्था में रूक्ष गुण का रोल महत्वपूर्ण रहता है। सो लंघन में से ही एक उपक्रम रूक्षण, इसकी ओर ये सूत्र हमें इंडिकेट करता है। ओके, इसकी ओर हमें वो इंडिकेट करना है। तो अब ये जो विशोषण करना है वो क्या करना है, अन्नवर्जन रूप है, तो उससे क्या हो जाएगा, दोषेण भस्मना इव अग्नौ छन्ने अन्नम न विपच्यते तस्मात् आदोष पचनात् ज्वरितान उपवासयेत। जैसे मैंने पहले बताया कि यहां अग्नि मंद क्यों हो जाता है, उस अग्नि पर दोषेण भस्मना इव अग्नौ छन्ने अन्नम न अन्नम न विपच्यते। अब आप बाहर के अग्नि की ओर देखेंगे तो उसका जब आवरण हो जाता है, किसके कारण, भस्म के कारण, जब वो उस अग्नि पर आवरण हो जाता है, भस्म का आवरण हो जाता है, तो वो अपना पाचन कार्य ठीक तरह से नहीं कर सकता। उसी तरह आभ्यंतर अग्नि जिसकी हम अभी चर्चा कर रहे हैं, वो जाठर अग्नि अगर दोषों से आवरित है, ऐसी अगर स्थिति है, तो आवरण के कारण वो अग्नि का पचन नहीं करेगा। जैसे बहिर्अग्नि भस्मावरण के कारण अग्नि का अपना पाचन कार्य नहीं करेगा, उसी तरह आभ्यंतर अग्नि भी आमावरण या दोषावरण होने के कारण अपना पाचन का काम नहीं करेंगे। तस्मात ऐसा होने के कारण क्या करना चाहिए, आदोष पचनात्, जब तक दोषों का पचन नहीं होता है, ज्वरितान उपवासयेत। ज्वरी रुग्ण जो है उसका हमें क्या करना चाहिए, उपवास करने की आवश्यकता है। मतलब क्या करना चाहिए और कब तक करना चाहिए, इसका भी यहाँ इंडिकेशन। सी कित, कित मतलब प्रोटोकॉल कितना फिक्स किया गया है। ओके, ये क्यों करना है, आवरण है इसलिए करना चाहिए। कब तक करना चाहिए, मतलब क्या करना चाहिए, मतलब कि किसके लिए करना चाहिए, हमारा उद्दिष्ट क्या है, दोषों का पचन करना हमारा उद्दिष्ट है। कब तक करना चाहिए, वो जब तक साध्य नहीं होता तब तक वो करना चाहिए। मतलब एक दिन करना चाहिए, चार दिन करना चाहिए, छह दिन करना चाहिए, दस दिन करना चाहिए, ऐसा नहीं है। तस्मात् आदोष पचनात्, जब तक दोषों का पचन नहीं होता तब तक ज्वरितान उपवासयेत, ज्वरित मतलब ज्वर से पीड़ित रुग्ण को क्या करना चाहिए? उसको ज्वर से पीड़ित रुग्ण को क्या करना चाहिए? लंघन देना चाहिए। और यहाँ लंघन शब्द का अर्थ क्या है? उपवास ही सिर्फ़ है। नाउ द क्वेश्चन अराइजेस, इस उपवास में सिर्फ़ अन्नवर्ज है या जल भी वर्ज है? जलवर्ज के बारे में तो चर्चा नहीं की है। जल तो तर्पण करने के लिए, बल की रक्षा अगर करनी है तो तर्पण करने की तो आवश्यकता है। जल भी वर्ज करेंगे तो तर्पण भी नहीं हो जाएगा और बलक्षय तीव्र गति से हो जाएगा। इसीलिए उदक वर्जन के बारे में तो चर्चा नहीं की है। सो अगर उदक पान करना है तो वो कब करना है और कैसे करना है, इसके बारे में चर्चा अब की है। तृष्णक अल्पाल्पम उष्णाम्बु पिबेत वात कफज्वरे तत्कफम वलयम विलयम नीत्वा तृष्णाम आशु निवर्तयेत उदीर्य च अग्निम स्रोतांसि मृदुकृत्य विशोधयेत लीन पित्त अनिलस्वेद शकृन्मूत्रानुलोमनम निद्रा जाड्य अरुचिहरम प्राणानाम अवलंबनम विपरीतम अतः शीतम दोष संघात वर्धनम। व्हाट इज इंपॉर्टेंट? पिबेत वात कफज्वरे, उष्णाम्बुपान का विधान यहाँ किया गया है। तो कहाँ करना है? वात कफज्वर में करना करना है। क्या करना है? उष्णाम्बुपान करना है। कैसे करना है? अल्पाल्प, और वो भी कैसे करना है? अल्पाल्प करना है, अत्यधिक मात्रा में नहीं करना है, क्योंकि स्वभावतः वहाँ वो शीत है, उसमें उष्ण गुण जो है वो हमने संसार संस्कारों के कारण अल्पकाल के लिए उत्पन्न किया है। तो उसका स्वभाव क्या है? उसका स्वभाव तो शीत ही है। सो इसलिए जब प्यास लगेगी, तृष्णा अल्पाल्पम, अल्प अल्प, थोड़ा थोड़ा, अल्प अल्प मात्रा में क्या है? उष्णाम्बु पिबे, गर्म पानी पीना चाहिए। और वो भी कहा? कफज्वर में पीने का विधान है। वो क्या करेगा? तत्कफम कफ का विलयन करेगा। कफ विलयन करने की आवश्यकता है क्या? है। ओके, उसके बाद वो क्या करेगा? तृष्णा निवर्तन, तृष्णा का निवर्तन करेगा। क्यों? और तृष्णा कम करने के लिए तो शीत जल का विधान है, तृष्णा का अध्याय देखेंगे। और यहाँ वो क्या कर रहे हैं? तृष्णा निवर्तन हो जाएगा। किसकी सहायता से? उष्णोदक की से, उष्णोदक की सहायता से। क्यों हो जाएगा? क्योंकि यहाँ जो तृष्णा उत्पन्न होती है वो तृष्णा आप्यांश क्षयावस्था के कारण नहीं उत्पन्न होती है, आम के उत्प-, आम के कारण उत्पन्न होती है। सो आम का जैसे जैसे पचन हो जाएगा तृष्णा का निवर्तन हो जाएगा। अग्नि उदीरण, अग्नि का उदीरण हो जाएगा। क्यों? जैसे जैसे पाचन हो जाएगा आवरण कम हो जाएगा और अग्नि प्रदीप्त हो जाएगा। इन एडिशन टू दैट उष्ण गुण के कारण भी अग्नि प्रदीप्त हो जाएगा, स्रोतसों में मार्दव आ जाएगा। स्रोतों में मार्दव क्यों आ जाएगा? जब औष्ण बढ़ेगा और स्रोतोरोध तो पहले हुआ ही है, आम के कारण स्रोतोरोध उत्पन्न हुआ है, वो स्रोतोरोध जब उत्पन्न, मतलब आम स्रोतसों में जाकर बैठा है और औष्ण बढ़ गया है, तो क्या हो जाएगा? उसका शोषण हो जाएगा और काठिन्य उत्पन्न हो जाएगा। उष्णोदक, वहां उष्ण और आप्यांश के कारण, अल्प स्निग्धत्व के कारण, मतलब आप्यांश है तो अल्पांश में वह स्निग्ध है ही, सो स्निग्ध और उष्ण ऐसे गुण वह जब वहां पहुंचेंगे तो जो काठिन्य स्रोतसों में उत्पन्न हुआ है वो मार्दव उत्पन्न हो जाएगा, वो कम हो जाएगा और मार्दव उत्पन्न हो जाएगा। स्रोतशोधन, क्यों स्रोतशोधन हो जाएगा? उष्ण गुण के कारण जो दोष वहां बैठे हैं वो द्रवरूप हो जाएंगे, पिघल जाएंगे और वो उनको वो स्वयं प्रवृत्त है, कहा वो कोष्ठ में जाए, कोष्ठ में ही आएंगे, तो क्या हो जाएगा? स्रोतशोधन हो जाएगा। लीन पित्तादि अनुलोमन, लीन पित्तादि का उष्ण गुण क्या, उष्ण गुण क्या करता है? अनुलोमन करता है। स्रोतशोधन हो जाएगा, उष्ण गुण है तो उनके कारण क्या हो जाएगा? पित्तादि, पित्तादि मतलब अन्य दोष भी उनका अनुलोमन हो जाएगा। निद्रा हर, निद्रा कम करेगा। या निद्रा क्यों कम करेगा? डेफिनेटली यहाँ निद्रा क्यों आ रही है? आम के कारण आ रही है, आमाधिक्य होने के कारण, गौरव होने के कारण निद्रा अत्यधिक आ रही है, तो आम का पचन हो जाएगा तो निद्रा कम हो जाएगी। सेम इज एप्लीकेबल टू जाड्य हर। गुरु गुण के कारण जब जाड्य उत्पन्न हो जाता है तो उष्ण गुण के सहायता से जब वो पचन हो जाएगा तो गौरव कम हो जाएगा। अरुचि हर, अरुचि, अरुचि क्यों उत्पन्न होते? अगेन ड्यू टू आम। और प्राणावलंबनम, प्राण बल, बल का अवलंबन करेगा, बल की रक्षा करेगा। क्यों रक्षा करेगा? जैसे मैंने बताया, यह तर्पण करेगा। तो यह तर्पण करने की आवश्यकता है और तर्पण प्रायः शीत जल से किया जाता है, लेकिन यह आम उपस्थित होने के कारण हम शीत जल नहीं दे सकते, इसीलिए वात कफ ज्वर में क्या करना है? उष्णोदक इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, उसके बाद क्या वर्णन किया है? उसके बाद विपरीतम अतः शीतम दोष संघात वर्जनम, दोष संघात वर्धनम। इस अवस्था में, मतलब जिस ज्वर की अवस्था की हम चर्चा कर रहे हैं, उस अवस्था में उष्णाम्बु के बजाय, उष्णाम्बु के सिवा अगर हमने शीत जल का, शीताम्बु का प्रयोग किया तो क्या हो जाएगा? देखिए, कफ विलयन के बजाय कफ का सांद्रीकरण हो जाएगा।
शीत गुण के कारण वो संकोच हो जाएगा और सांद्रीकरण हो जाएगा, तृष्णा का प्रवर्तन होगा क्योंकि आम की वृद्धि होगी, अग्नि मंद होगा क्योंकि वो शीत गुण का है, स्रोतसों में काठिन्य आ जाएगा, क्यों काठिन्य आ जाएगा? शैत्य के कारण स्तंभ उत्पन्न हो जाएगा, सेम कारण स्रोतोरोध उत्पन्न हो जाएगा। लीन पित्तादि का संघात तो उष्ण गुण, अनुलोमन के लिए उष्ण गुण की आवश्यकता है। शीत गुण क्या करेगा? स्तंभ, गति को स्तंभित करेगा, तो इसलिए दोषों का संघात होगा, निद्रा उत्पन्न होगी आम की वृद्धि के कारण, जाड्य उत्पन्न होगा आम की वृद्धि के कारण, अरुचि उत्पन्न होगी आम वृद्धि के कारण, और दोष संघात वर्धनम, दोषों का संघात का वर्धन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि शीत गुण से इतने सारे जब दोष उत्पन्न हो गए तो क्या हो जाएगा? दोष संघात की वृद्धि हो जाएगी। इसीलिए इस अवस्था में, कौन सी अवस्था में? वात कफ ज्वर में शीत जल का निषेध है, उष्ण जल ही उसमें अत्यंत आवश्यक है। और दूसरी एक महत्वपूर्ण बात यह है कि उष्ण जल ये यहाँ व्याधि प्रत्यनिक भी काम करेगा, क्योंकि पित्तज ज्वर हो तो भी वहां वो आम उत्पन्न होने वाला है कि नहीं, आम तो वहां रहने वाला ही है, तो यहाँ वो व्याधि प्रत्यनिक भी है। फिर भी यहाँ विधान क्या है? वो व्याधि प्रत्यनिक होने के बाद भी, आम का पचन करने के लिए अत्यंत आवश्यक होने के बाद भी विधान क्या है? पिबेत वात कफ ज्वरे, सिर्फ वात कफ ज्वर में ही इसका प्रयोग करना चाहिए। Okay, so next point what they are highlighting, इतना कुछ होने के बाद भी, इतना उष्णोदक अत्यंत उपयुक्त है, फिर भी क्या है, उसका कहीं ना कहीं निषेध है। ऑलवेज हमेशा पथ्यकर और हमेशा अपथ्यकर, ऐसा कुछ नहीं होता है। जो अवस्था होती है वो अवस्था डिसाइड करती है कि वो पथ्यकर रहेगा या अपथ्यकर रहेगा। सो इतना, इतने गुण देने वाला उष्णोदक भी अगर इस अवस्था में उसका प्रयोग किया तो वो कुछ ना कुछ दोष उत्पन्न करेगा। इसीलिए उष्णाम्बु का ज्वर के विशिष्ट अवस्था में निषेध किया गया है। कौन सी अवस्था है? उष्णम एवं गुणत्वे अपि युंजात्न एकांत पित्तले उद्रिक्त पित्ते दवथु दाह मोह अतिसारिणी विषमद्योत्थिते ग्रीष्मे क्षतक्षीणे अस्रपित्तनी। एकांत पित्तले एकांत पित्तलय मतलब केवल पित्त के कारण अगर ज्वर उत्पन्न हो जाता है, ऐसी अगर स्थिति है तो मतलब पित्तज ज्वर की मतलब उस अवस्था में भी अन्य अन्य दोष कुछ ना कुछ तो काम करेंगे, लेकिन उसका नामाभिधान पित्तज ज्वर होगा। पित्तज ज्वर में उष्ण गुण से अगर पित्त बढ़ गया है तो दोष का औष्ण्य और व्याधि स्वभाव से उत्पन्न होने वाला औष्ण्य और उस अवस्था में अगर हम उष्णोदक का प्रयोग करेंगे तो कितना औष्ण्य उत्पन्न हो जाएगा। So it will not be indicated अवस्था। उद्रिक्त पित्त उद्रिक्त पित्त मतलब संसर्ग और सन्निपात की अवस्था है और उसमें पित्त उद्रिक्त है, उद्रिक्त उद्रिक्त है मतलब अत्यधिक है। अगर ऐसी अवस्था है तो उसमें भी अगर उष्ण गुण वाले जल का हम प्रयोग करेंगे तो सेम दोष आ जाएगा। दवथु और दाह, दवथु एका एक स्थानगत दाह है तो उसको दवथु बोलते हैं और सर्वांग संश्रित दाह है तो उसको दाह बोलते हैं। तो उष्ण गुण is playing important role. उसी अवस्था में अगर हम उष्णोदक का प्रयोग करेंगे तो दवत्व और दाह बढ़ जाएगा। मोह उष्ण गुण और उसके कारण उत्पन्न होने वाला रुक्ष गुण अगर ऐसी स्थिति है तो क्या उत्पन्न हो जाता है? मोह उत्पन्न हो जाता है। तो उसी अवस्था में अगर फिर हम उष्णोपचार करेंगे, मोह की चिकित्सा क्या है? मोह की चिकित्सा पूरी तरह से शीत चिकित्सा है। ओके, तो वहाँ अगर उष्ण गुण का प्रयोग करेंगे तो मोह के संप्राप्ति बढ़ेगी। अतिसार अनुलोमन करने के कारण वो अतिसार में भी निषिद्ध होगा। विषमद्योत्थिते, विष और मद्य, उष्ण गुण का उष्ण गुण उसमें अगर प्रयुक्त किया तो विष बढ़ेगा, मद्य उष्ण गुण का होने के कारण वो भी बढ़ेगा। ग्रीष्म ऋतु निसर्गतः सा मतलब सॉरी स्वभावतः ऋतु में उष्ण गुण की वृद्धि होने के कारण उसी काल में अगर हमने उष्ण गुणयुक्त जल का प्रयोग किया तो डेफिनेटली संप्राप्ति बढ़ेगी। क्षत क्षीण, रक्त और पित्त से संबद्ध संप्राप्ति है, क्षत उत्पन्न हुआ है तो डेफिनेटली उष्ण गुण उसको उसकी वृद्धि करेगा। और रक्त पित्त, रक्त पित्त में तो उष्ण गुण से ही संबद्ध संप्राप्ति है, तो उस वक्त अगर रक्तपित्त संबद्ध रुग्ण है, उपद्रव स्वरूप रक्तपित्त उत्पन्न हुआ है, अगर ऐसी स्थिति है और उस अवस्था में हमने अगर उष्णोदक का प्रयोग किया तो संप्राप्ति भंग होने के बजाय संप्राप्ति को बढ़ावा मिलेगा, संप्राप्ति बढ़ेगी, उसका बल बढ़ेगा। ओके, इसीलिए इन अवस्थाओं में उष्णोदक का निषेध किया गया है। नौ, अगर ऐसी स्थिति है क्या करना चाहिए? मतलब इस अवस्था में रुग्ण आता है, व्याधि की अपेक्षा क्या है? जैसे मैंने बताया कि ये व्याधि प्रत्यनिक कर्म भी करता है, क्योंकि आम का पचन करना ये व्याधि प्रत्यनिक मतलब संप्राप्ति भंग के लिए अत्यंत आवश्यक घटना है।
तो इन अवस्थाओं में भी वो ज्वरोत्पन्न अवस्था होने के कारण आम तो होगा ही। सो मतलब व्याधि की अपेक्षा पाचन की है, उष्ण गुण की है। और ये जो छोटी छोटी अवस्थाएँ हैं, उन अवस्थाओं की अपेक्षा शीत गुण की है। आप समझ रहे हैं, ज्वर ये प्रथमाधिकरण है, उसकी अपेक्षा उष्ण गुण की है, और उसमें उत्पन्न होने वाली वो सब अवस्थाएँ जो है जिसके बारे में यहाँ चर्चा की है, उनकी अपेक्षा शीत गुण की है। तो ये जो अवस्था उत्पन्न हो गई, एक अवस्था एक गुण की अपेक्षा कर रही है और दूसरी अवस्था दूसरे गुण की अपेक्षा कर रही है, और अनफॉर्चुनेटली वो दोनों गुण जो है वो परस्पर विरुद्ध गुण है। इस अवस्था में क्या करना चाहिए उसके बारे में चर्चा आगे की है। क्या उस वक्त तो शीतोदक देना चाहिए, लेकिन शीतोदक देकर के अगर शीतोदक के जो दोष हमने यहाँ देखे हैं वो दोष अगर उत्पन्न हो गए तो अगेन मेन ज्वर की संप्राप्ति बढ़ जाएगी। सो शीतोदक देना है, लेकिन जिन गुणों के, जिन दोषों की चर्चा की है वो दोष उत्पन्न ना हो, इसलिए अगर हमने कुछ उसमें परिवर्तन कर दिया और एक भिन्न सा योग बना दिया, अगर ऐसी स्थिति है तो that will be a best option in this particular अवस्था। सो इस अवस्था में वर्णन जो कुछ द्रव्य है वो षडंगोदक है। षडंगादि श्रुत, जिसको हम व्यवहार में षडंगो षडंगोदक बोलते हैं। घनचंदन शुंठ्यम्बु पर्पटोशीर साधितम शीतम तेभ्यो हितम तोयम पाचनम त्रुज्वराप्रहम। त्रुट और ज्वर इन दोनों को कम कर देता है। सो यहाँ क्या किया है, देखिए यहाँ तिक्त रस के द्रव्यों का प्रयोग किया गया है। क्यों किया गया? यहाँ औष्ण्य भी कम करना है और आम का पाचन भी करना है। सो औष्ण्य कम करने वाला और आम का पचन करने वाला, ये दोनों गुण जिस रस में हो, ऐसा अगर विधान किया, ऐसा अगर प्रयोग किया, so that will be the better option, that will the best option. So इसी का आधार यहाँ लिया गया है और तिक्त रस का प्रयोग किया गया है। तिक्त रस स्वभावतः पाचन है और शीतवीर्य का है। ओके, सो शीतोदक भी पाचन द्रव्यों से अगर सिद्ध कर दिया तो जो दोष, जो दोष सिर्फ शीत जल पान से उत्पन्न होने वाले हैं वो दोष उत्पन्न नहीं होंगे। ओके, इसीलिए सिर्फ उस अवस्था में इसका प्रयोग करने का विधान है। So it should be kept in our mind, mind कि षडंगोदक ज्वर की सभी अवस्थाओं में प्रयुक्त करने का विधान नहीं है।
सबसे पहले उष्णोदक का विधान किया गया है और उष्णोदक वात कफ ज्वर में आमावस्था में प्रयुक्त करने का विधान है। षडंगोदक जहाँ औष्ण्य अत्यधिक है, ऐसी जो अवस्थाएँ बताई गई है, उन अवस्थाओं में, मतलब ये अवस्थाएँ जब ज्वर में उत्पन्न होंगी उस वक्त पित्त को कम करने के लिए और पाचन करने के लिए जो युक्ति का प्रयोग किया है, षडंगोदक is example of that. Okay, so जो व्यवहार में बहुत बार होता है कि ज्वर का पेशेंट आया तो किसी भी, किसी भी दोष से संबद्ध हो उसको षडंगोदक देना, ये ग्रंथ को अपेक्षित नहीं है, ऐसा दिखाई दे रहा है। षडंगोदक सिर्फ पित्ताधिक अवस्था, दवथु दाहादि अवस्था, विषमद्योत्थित, मतलब उष्ण गुण अत्यधिक है, रक्त संबद्ध व्याधि है, ऐसी अगर स्थिति है तो ही उसका प्रयोग करना चाहिए, अन्यथा उष्णोदक is better choice. It is substitute to उष्णोदक, not always, it is not a first choice, it should be kept in our mind. और ये क्वाथ नहीं है, सिद्ध जल है, एक कर्ष द्रव्य और एक प्रस्थ जल लेकर के उसको आधा प्रस्थ तक शेष रहना रखना है और उसका पान अल्पाल्प, वो, वो जो उष्णोदक में बताया है वो तो बता, वो तो करना ही है, अल्पाल्प जब प्यास लगेगी तो अल्प अल्प मात्रा में उसको देना है। ये यहाँ बताया क्यों गया है? What is logic behind it? और हम ज्वर की संप्राप्ति में काम कर रहे हैं, पाचन करना यह हमारा उद्दिष्ट है, फिर भी आप बता रहे हैं कि शीत जल की ओर जाइए, शीत जल की ओर जाइए। षडंगोदक हो, षडंगोदक हो तो भी आप शीत जल, शीत जल मतलब वो शीत ही होगा, तो ऐसा करना क्यों योग्य है, उसके बारे में चर्चा अगले सूत्र में की गई है। क्या है? उष्मा पित्ताद्रुत नास्ति, ज्वरो नास्ति उष्मणा विना, तस्मात् पित्त विरुद्ध्यानि त्यजेत पित्ताधिके अधिकम। उष्मा पित्ताद्रुते नास्ति, उष्मा मतलब औष्ण्य, वो पित्त के सिवा, पित्त के बिना बिल्कुल उत्पन्न नहीं हो सकता। उष्मा पित्ताद्रुते नास्ति, ज्वरो नास्ति उष्मणा विना, और ज्वर उष्मा के बिना उत्पन्न नहीं हो सकता। तस्मात्, ऐसा होने के कारण, मतलब ए के ऊपर बी निर्भर है, बी के ऊपर सी निर्भर है, so it clearly indicates A के ऊपर सी निर्भर है। मतलब किसी भी ज्वर प्रकार में हमें पित्त का, पित्त की ओर ध्यान देना, उष्ण गुण की ओर ध्यान देना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि औष्ण्य ये इस व्याधि का स्वभाव है। कफज्वर भी हो गया तो भी वह ज्वर संताप ही उत्पन्न होने वाला है, तो उष्ण गुण की ओर हम ध्यान नहीं दे, ऐसा नहीं कर सकते। सो तस्मात् पित्त विरुद्ध्यानि त्यचेत।
पित्ताधिके अधिकम मतलब सभी ज्वरों में यह करना है और अत्यधिक मात्रा में कहा करना है? पित्ताधिक ज्वर में करना है। क्योंकि क्या है, उसमें उष्ण गुण अत्यधिक होगा। यहाँ विरुद्ध शब्द का जो अर्थ है वो सामान्य अर्थ है, पित्त के लिए विरुद्ध, पित्त के लिए विरुद्ध मतलब पित्त के लिए अपथ्य, पित्त के लिए विरुद्ध मतलब पित्त के विपरीत गुण वाला, ऐसा अर्थ यहाँ अपेक्षित नहीं है। पित्त विरुद्ध मतलब पित्त के लिए विरुद्ध, पित्त के लिए विरुद्ध मतलब पित्त के लिए अपथ्य, पित्त को तकलीफ देने वाला, पित्त को बढ़ोतरी, पित्त का, पित्त की वृद्धि या प्रकोप करने वाला जो कुछ है आहार विहार, उसका यहाँ त्याग करने का विधान है। क्यों? उष्मा पित्ता द्रुते नास्ति ज्वरो नास्ति उष्मणा विना तस्मात्। ऐसा होने वेरी लॉजिकली एक्सप्लेन्ड। ये कह रहा हूं, ये मैं कह रहा हूं इसलिए नहीं करना चाहिए, ये इसका लॉजिक है। For each and every step they have explained logic. Okay, so उष्मा पित्ता द्रुतो नास्ति ज्वरो नास्ति उष्मणा विना तस्मात् पित्त विरुद्धानि त्यजेत पित्ताधिके अधिकम। उसके बाद और क्या क्या उसमें निषेध करना है? स्नान इत्यादि का भी ज्वर में निषेध है। स्नान अभ्यंग प्रदेहांश्च परिशेषम च लंघनम। उसमें क्या स्नान का प्रयोग नहीं करना चाहिए, अभ्यंग का प्रयोग नहीं करना चाहिए, प्रदेह का प्रयोग नहीं करना चाहिए। अन्नवर्ज परिशेष लंघन मतलब अन्य जो लंघन के एका मतलब यहाँ शोधन का विधान किया, लंघन मतलब उपवास का तो विधान है ही, उसके सिवा और जो लंघन के प्रकार है उनका यहाँ प्रयोग नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? टीकाकार ने स्पष्ट कर दिया कि ये अचिंत प्रभाव से काम करते हैं, लेकिन हम थोड़ा सा सोचने का प्रयास करेंगे तो अभ्यंग क्या हो जाएगा? स्रोतरोध हो जाएगा। प्रदेह, प्रदेह के बारे में चर्चा इसी अध्याय में अंततः की गई है, शीत, शीत ज्वर और दाह ज्वर में उसकी टीका में उसके बारे में वर्णन किया है। जब हम लेप करेंगे तो स्रोतोरोध उत्पन्न हो जाएगा, स्रोतोरोध उत्पन्न हो जाएगा तो ज्वर की चिकित्सा तो स्रोत शोधन करनी है, तो हम प्रदेह करेंगे तो स्रोतोरोध होने के कारण संप्राप्ति भंग होने के बजाय संप्राप्ति बढ़ेगी। सो प्रदेह is also not indicated. Okay, so उसी प्रकार स्नान से क्या हो जाता है, दोषों की गति बदल जाती है। अन्नवर्जम, अन्नवर्ज परिशेष लंघनम, अन्य जो लंघन प्रकार है वो भी इतने सहाय्यभूत नहीं होते जितना लंघन सहाय्यभूत हो जाता है। ओके, सो इसीलिए ये जो चार उपक्रम है वो ज्वर के लिए निषिद्ध है।
इनकी युक्ति क्या है? इनकी युक्ति के बारे में यहाँ चर्चा की है। अजीर्ण एवं शूलघ्नम सामे तीव्र रुजिज्वरे न पिबेत औषधम तद्धि भूय एवं आवहे। सॉरी, भूय एव आमम आवहेत। आमाभिभूत कोष्ठस्य क्षीरम विषम अहेहे इव। अजीर्ण एवं शूलघ्नम सामे तीव्र रुचि ज्वरे। तीव्र रुजा जब उत्पन्न हो जाती है और रुग्ण अजीर्ण अवस्था में होते हैं तो वह शूलघ्न औषधों का प्रयोग करने का विधान नहीं किया गया है, क्योंकि सामावस्था ही उस शूल का कारण है। और आप औषध भी दे देंगे तो वो आम को बढ़ाएगा, तो indirectly it will increase the शूल। इसीलिए उस अवस्था में लंघन ही चिकित्सा होती है। शूलघ्न द्रव्यों का प्रयोग करना वहां आम का बढ़ाव होने, आम की वृद्धि होने का भय होने के कारण वहां उसका औषध, औषध का ही निषेध किया गया है। शूल होने के बाद भी शूलघ्न औषध का निषेध, क्योंकि वो आम का, आम की वृद्धि करेगा। उसी तरह अजीर्ण एवं शूलघ्नम सामे तीव्र रुजिज्वरे न पिबेत औषधम, औषध पीना ही नहीं चाहिए। क्यों? तदि भूयः आमम एव आव, एवं सॉरी भूय एवं आ, आमम आवहे, आम का ही बढ़ावा देंगे। उसी प्रकार तीव्र संताप उत्पन्न हो गया, मतलब ज्वर अत्यधिक मात्रा में उत्पन्न हो गया, अगर ऐसी स्थिति है फिर भी औषध नहीं देना चाहिए अगर वो साम ज्वर है, क्योंकि आम ही उसका कारण है। और अगर हम उस अवस्था में औषध भी देंगे तो वो आम की वृद्धि करेगा, इसीलिए संप्राप्ति भंग नहीं होगी, संप्राप्ति का बल बढ़ेगा। और वो उदाहरण दिया है आमाभिभूत कोष्ठ से, वहां कोष्ठ क्या है? आम अभिभूत है, पूरी तरह से कोष्ठ आम से परिपूर्ण भरा हुआ है। अगर ऐसी स्थिति है तो उसमें औषध भी आम की वृद्धि करेगा। जैसे क्षीरम विषम अहे है इव, सर्प को अगर दुग्धपान दिया तो भी उस दुग्ध विषग्न होने के बजाय वो विष की ही वृद्धि करता है, क्योंकि विषाभिभूत संपूर्ण सर्प होता है। उसी तरह आमाभिभूत अगर कोष्ठ है तो वो औषध आम का पचन करने वाला भी क्यों ना हो, वो आम की ही वृद्धि करेगा। इसीलिए इस अवस्था में निराहार रूप लंघन देना यह अत्यंत आवश्यक है।
तो लंघन उपक्रम में निराहार रूप लंघन बताया गया, उसके बाद रूक्षण रूप लंघन की भी चर्चा की गई। अब एक तीसरा उपक्रम आ गया, ज्वर विशेष स्वेदः। अब स्वेदन करना है। देखिए, लंघन की ओर जा रहे हैं, स्वेदन करने की बात कर रहे हैं, व्याधि का स्वभाव उष्ण है, फिर भी उपक्रम कौन सा है? स्वेदन है। तो कौन से अवस्था में करना चाहिए? स उदर्द पीनस श्वासे जंघा परवास्ति शूलिनी वातश्लेष्मात्मके स्वेदः प्रशस्तः। वो इस अवस्था में प्रशस्त है। क्यों? वो क्या करेगा? सह प्रवर्तयेत स्वेद मूत्र शकृत वातान कुर्यात अग्नेश्च पाटवम। किस अवस्था में करना चाहिए? क्या बताया गया है? स उदर्त पीनस श्वासे जंघा परवास्ति शूलिनी, ये तो लक्षण बताए वातश्लेष्मात्मके, वातश्लेष्मात्मके ज्वरे। ओके, जो वात कफजन्य ज्वर है, वात कफाधिक ज्वर है, ऐसे अगर अवस्था है और उदर्द पीनस श्वास जंघा परवास्ति शूल ऐसे लक्षण उत्पन्न हुए जो वात कफ प्रधान है, ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है तो स्वेदन करने का विधान गया है। वो स्वेदन इस अवस्था में क्या करेगा? वो स्वेदन इस अवस्था में स्वेद मूत्र पुरुष शक्रुन वातान कुर्यात, सॉरी सब प्रवर्ते, वो प्रवर्तन करेगा। किसका प्रवर्तन करेगा? स्वेद मूत्र शकृत वात, इनका प्रवर्तन करेगा, क्योंकि वो स्रोतों में अवरोध करने वाले भाव है, उनका अनुलोमन करेगा, प्रवर्तन करेगा, उनका प्रवर्तन हो जाएगा तो स्रोत शुद्ध हो जाएंगे, स्रोत शुद्ध हो जाएंगे तो अग्नि का प्रवर्तन, अग्नि प्रदीप्त हो जाएगा। ओके, सो कुर्यात अग्नेश्च पाटवम, और वो क्या करेगा? अग्नि का पाटव उत्पन्न करेगा। पाटव मतलब उसका जो कौशल्य है वो बढ़ेगा। पटुत्व मतलब वो कर्म करने का जो कौशल्य है वो अत्यधिक मात्रा में प्राप्त करने के लिए पटु शब्द का प्रयोग किया जाता है। तो स्वेद का प्रवर्तन हो जाएगा, मूत्र का प्रवर्तन हो जाएगा, पुरुष का प्रवर्तन हो जाएगा। और व्यवहार में हम बहुत बार देखते हैं, जब एक दो बार मतलब प्रवृत्ति हो जाती है, मूत्र प्रवृत्ति हो जाती है, स्वेद प्रवृत्ति हो जाती है, तो संताप अपने आप कम हो जाता है। ओके, सो स्वेदन से ये गुण हमें उत्पन्न हो जाते हैं और अग्नि प्रदीप्त हो जाता है। तो ये जो अग्नि है, सॉरी, ये जो स्वेदन है वह कैसे करना चाहिए, उसका एक उदाहरण टीका में दिया है। खर्पर भृष्ट पटस्थित कांजिक सिक्तो ही वालुका स्वेदः। ऐसा याति वात कफामय मस्तक शूल अंगभंगाधिकान, अंगभंग मस्तक शूल ऐसे लक्षण होने के बाद अगर वात कफामय है, वात कफज ज्वर है, तो इस प्रकार से अगर वालुका स्वेद दिया तो ज्वर में आवश्यक है। सो इट इज अपतर्पण के लिए, अपतर्पण अनाहार लूप, मुझे अनाहार अपतर्पण की ओर जा रहा है, विरूक्षण रूक्षण की ओर जा रहा है, स्वेदन वो भी लंघन की ओर जा रहा है। मतलब जो मैंने पहले बताया कि लंघन उपक्रम बताया गया है, सो उसमें षड्विधोपक्रम से जो तीन उपक्रम लंघन के अंडर आते हैं उन सभी की अवस्थाएँ और वो कैसे और कब करने चाहिए इसके बारे में यहाँ चर्चा की है। उसके बाद क्या करना चाहिए ज्वर में, ये तो यह नहीं करना चाहिए, यह नहीं करना चाहिए, इतना सब कुछ बता दिया, लेकिन करना क्या चाहिए? स्नेहोक्तम आचार विधिम सर्वशः च अनुपालये। आई थिंक गड़बड़ है यहाँ कुछ। स्नेहोक्तम आचार विधिम सर्वशः च अनुपालयेत, उसका अनुपालन करना चाहिए। क्या स्नेहोक्त विधि? स्नेहाध्याय में क्या कहा गया? उष्णोको तो उष्णोदकोपचारी स्यात्, ब्रह्मचारी, क्षपाचय, नवेगरोधी, व्यायाम, क्रोध, शोक, हिम, आतप, ये तो हमने सूत्र स्थान में देख लिया है। ये जो सूत्र स्थान में बताए गए स्नेह अध्याय में वर्णित जो कुछ बातें हैं वो सभी की सभी बातें ज्वर अध्याय में अनुसरणीय है, उनका विधान यहाँ किया गया है। क्यों इसके बारे में I don't think there is need to explain everything because most of the things are self explanatory. अपने आप आपको आप थोड़ा सा सोचेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ ये अनु, इसका अनुसरण करने के लिए क्यों बताया गया है। नौ लंघन के अन्य अन्य जो प्रयोग है उनके बारे में उन्होंने चर्चा की है। यहाँ तक क्या किया, लंघन के बारे में ही ज्यादा चर्चा की। अब वो लंघन इन एडिशन टू दैट और क्या क्या करना चाहिए इसके बारे में चर्चा करते हैं। लंघनम स्वेदनम कालो यवागुस्तिक्तकोरसः मलानाम पाचनानि स्युः यथावस्थम क्रमेण वा। ज्वर में क्या करना है? लंघन करना है। ज्वर में क्या करना है? स्वेदन करना है। ज्वर में क्या करना है? काल प्रतीक्षा करनी चाहिए। यव में क्या, ज्वर में क्या करना है? यवागुपान करना है। ज्वर में क्या करना है? तिक्त रस का प्रयोग करना चाहिए। ये सब करने का उद्देश्य क्या है? मलानाम पाचनानि स्युः, ये मलों का पाचन करने वाले उपक्रम है। मतलब सामावस्था में प्रयुक्त करने वाले ये सभी उपक्रम है। मलानाम पाचनानि स्युः यथावस्थम क्रमेण वा, यथा अवस्था उनका प्रयोग करना चाहिए या क्रमशः उसका प्रयोग करना चाहिए। क्रमशः मतलब पहले लंघन, उसके बाद स्वेदन, उसके बाद काल, उसके बाद यवागु वगैरह वगैरह वगैरह, या यथावस्थम विच इज मोर प्रॉपर।
मतलब रुग्ण आपके सामने जब आ जाएगा, उसकी अवस्था कौन सी है, उस अवस्था को जान करके, उसका ज्ञान प्राप्त करके कौन सा उपक्रम करना चाहिए, इसका निर्णय करना चाहिए। लंघन कब करना चाहिए? बहुदोष अगर है तो लंघन करना चाहिए। स्वेदन कौन सी अवस्था में करना चाहिए? अभी हमने बताया, अभी हमने देखा वात कफज ज्वर है और उदावर्तादि लक्षण उत्पन्न हुए हैं तो स्वेदन करने की आवश्यकता है। काल, सिर्फ काल की प्रतीक्षा करना, दोष अगर अल्प है तो सिर्फ काल की प्रतीक्षा की तो भी अपने आप दोषों का शमन हो जाएगा और ज्वर की शांति हो जाएगी। यवागु क्षुद्बोध अवस्था, ज्वर में क्षुद्बोध कब होता है और कब यवागु देनी है उसका वर्णन आगे किया गया है। दैट इज अ पर्टिकुलर अवस्था टू यूज यवागु। मतलब पाचन होने के बाद जब क्षुद्बोध हो जाता है तो अन्न ग्रहण करना है। अन्न ग्रहण करने वक्त, करते वक्त किस का, का प्रारंभ कहां से करना है? यवागु से करना है। तिक्त रस, अगर ज्वर मृदु है तो तिक्त रस का प्रयोग करना है। और जैसे मैंने अभी बताया, ज्वर में तिक्त रस का विधान क्यों किया गया है? क्योंकि यह व्याधि स्वभाव उष्ण गुण का है और संप्राप्ति आम से संबद्ध होने के कारण पाचन गुण वाला और शीत गुण वाला ऐसा कुछ ना कुछ ऐसे द्रव्यों की आवश्यकता होती है। और तिक्त रस वाले, तिक्त रस वाले, तिक्त रस वाले द्रव्य पाचन करने वाले और उसके साथ साथ औष्ण्य कम करने वाले शीत गुण के होने के कारण होते हैं। इसीलिए यहाँ तिक्त रस का विधान ज्यादा किया गया है। ओके, मतलब ये इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि जो व्याधि का स्वभाव है, मतलब व्याधि का स्वभाव और दोष का स्वभाव एक ही दिशा में हो तो अच्छा हो जाता है, मतलब चिकित्सा करना इतना थोड़ा आसान हो जाता है। लेकिन व्याधि का स्वभाव और दोष का स्वभाव भिन्न भिन्न है, ऐसी अगर स्थिति हो तो चिकित्सा करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। लेट्स टेक एग्जाम्पल ऑफ कफज ज्वर। व्याधि का स्वभाव कैसा है? उष्ण है। और कफ का स्वभाव कैसे है? शीत है। लेट्स टेक एग्जाम्पल ऑफ वातज ज्वर। व्याधि का स्वभाव कैसा है? उष्ण है। दोष का स्वभाव कैसा है? शीत है, रुक्ष है, स्नेह की अपेक्षा करता है, वहां स्नेह की अपेक्षा है ही नहीं। ओके, सो अगर ऐसी स्थिति है तो हमें दोष प्रत्यनिक चिकित्सा भी ऐसी करनी होती है जो व्याधि के स्वभाव के लिए ज्यादा कष्टप्रद ना हो।
और व्याधिप्रत्यनीक चिकित्सा भी ऐसी करनी होती है जो दोषों को, दोषों के स्वभाव के लिए, दोषों के गुणों के लिए, मतलब दोषों के लिए ज्यादा कष्टप्रद ना हो। ओके, सो तिक्त रस का प्रयोग is a very perfect example of this particular अवस्था। ओके, सो इतना सब लंघन के बारे में बताने के बाद भी वो लंघन का निषेध भी बताते हैं। ज्वर की कुछ ना कुछ अवस्थाएँ ऐसी है जहाँ जिस उपक्रम के बारे में हमने चर्चा की है वो नहीं करना चाहिए, क्योंकि उस अवस्था में अगर लंघन किया तो कुछ ना कुछ विपरीत हो जाता है। ऐसी कौन सी अवस्था है? शुद्ध वात क्षयागंतु जीर्ण ज्वरिषु लंघनम न इष्यते, न इष्यते, वो नहीं देना चाहिए। कौन कौन सी अवस्था में? शुद्ध वातज ज्वर, शुद्ध वातज ज्वर मतलब क्या है? शुद्ध वातज मतलब अशुद्ध नहीं, अशुद्ध है मतलब निराम ज्वर है, और निराम ज्वर है तो लंघन ज्वर करने, लंघन करने की आवश्यकता ही क्या है? धातु क्षयजन्य वात प्रकोप है, मार्गावरोधजन्य वात प्रकोप नहीं है। अगर ऐसी स्थिति है तो वह लंघन करने की आवश्यकता ही क्या है? आवश्यकता है ही नहीं। और धातु क्षयजन्य वात प्रकोप है तो लंघन करेंगे तो संप्राप्ति भंग होने के बजाय भंग संप्राप्ति बढ़ेगी। सेम इज एप्लीकेबल टू क्षयज ज्वर। क्षयज ज्वर धातु क्षयजन्य ज्वर ऐसा भी उसका अर्थ हो जाता है, और क्षय व्याधिजन्य ज्वर ऐसा भी उसका अर्थ हो जाता है। दोनों अवस्था में धातु क्षयजन्य अवस्था है, तो अगर धातु क्षयजन्य अवस्था में भी फिर लंघन करेंगे तो संप्राप्ति बढ़ेगी। आगंतु ज्वर, आम का संबंध है ही नहीं। अगर आम का संबंध वहाँ नहीं है तो लंघन करने की क्या आवश्यकता है? आगंतु ज्वर में तो आम नहीं, जिस संप्राप्ति के हमने चर्चा की है वो दोषज ज्वरों की संप्राप्ति है, वो आगंतु ज्वर की संप्राप्ति नहीं है। वो अगर आगंतु ज्वर की संप्राप्ति नहीं है तो वहाँ लंघन करने की, आम पाचन करने की आवश्यकता है ही नहीं। जीर्ण ज्वर, जीर्ण ज्वर में भी पाचन करने की, लंघन करने की आवश्यकता नहीं। क्यों? जीर्ण ज्वर में दोषों का पचन हो गया है, निरामावस्था उत्पन्न हो गई है। ऐसी अगर स्थिति है तो फिर से लंघन करने की क्या आवश्यकता है? और उस अवस्था में अगर लंघन करेंगे तो दोषों के बाद अग्नि किसका पचन करता है? धातुओं का पचन करता है। और जीर्ण ज्वर में तो होता क्या है, धातु क्षीण हो जाते हैं, उनका संतर्पण करना तो जीर्ण ज्वर की चिकित्सा है। तो उसके बजाय अगर हम लंघन ही करते जाएँगे तो क्षीण धातुओं को हम अत्यधिक क्षीण करेंगे और संप्राप्ति का बल बढ़ाएँगे। इसीलिए शुद्ध वातज ज्वर है, क्षयज ज्वर है, आगंतु ज्वर है और जीर्ण ज्वर है, तो उसमें लंघन नहीं करना चाहिए। तो यहाँ क्या करना चाहिए? तेषु हितु शम, तेषु ही हितम शमनम यन्न कर्षणम। कर्षण ना करे ऐसा जो कुछ शमन है उस शमन का प्रयोग हमें यहाँ करना चाहिए। मतलब क्या करना चाहिए?
बृहण रूप शमन करना चाहिए। शमन भी क्या होता है? शमन भी संतर्पण रूप शमन होता है और अपतर्पण रूप शमन होता है, लंघन रूप शमन होता है और बृहण रूप शमन होता है। पित्त कपाधिक, सॉरी, पित्त वाताधिक अवस्था में बृहण रूप शमन करने का विधान है, बराबर। मतलब जो शमन अपतर्पण ना करे, कर्षण ना करे, ऐसा श-, क्योंकि श-, शमन भी लंघन की ओर चला गया तो वह लंघन ही हो जाएगा, तो वही संप्राप्ति बढ़ाएगा। इसलिए शमन भी ऐसा करना चाहिए कि जो कर्षण ना करे। It is very important. So ये जो ज्वर लंघन के लिए निषेध होने वाली जो अवस्थाएँ हैं उनमें क्या करना चाहिए, इसका विधान कर दिया। See how logically and step by step everything is explained. Okay, लंघन करना चाहिए, शोधन करना चाहिए, विशोषण करना चाहिए, उष्णोदक लेना चाहिए, षडंगोदक लेना चाहिए, उसके बाद शमन करना चाहिए और श-, मतलब लंघन रूप शमन करना चाहिए और लंघन रूप शव-, शमन कहाँ नहीं करना चाहिए, उस अवस्था में क्या करना चाहिए। लॉजिकली ईच एंड एवरी लक्षण दे आर एक्सप्लेन। अब लंघन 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 हम कर रहे हैं, वो समझ कैसे लेना है कि हमें जो कुछ करना है वो फलद्रुप हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इसके बारे में चर्चा अगले सूत्र में की है। तत्र सामज्वराकृत्या जानियाद अविशोषितम द्विविधोपक्रम ज्ञानम अवेक्षत च लंघनम। लंघने क्या करना चाहिए, वो लंघित पूरी तरह से लंघित हुआ है कि नहीं हुआ है, उसका ज्ञान हमें करना चाहिए। वो अलंघित है, ऐसी अगर स्थिति है तो क्या हुआ, तत्र सामज्वराकृत्या, सामज्वर के लक्षण जो हमने निदान स्थान में बताए गए हैं वो अगर उपस्थित है तो उसका विशोषण नहीं हुआ है, वो अलंघित अवस्था में है, अविशोषित अवस्था में है, यह समझ लेना चाहिए। मतलब लंघन कब तक करना चाहिए, जब तक सामावस्था के मतलब सामज्वर के उत्पन्न, सामज्वर से उत्पन्न होने वाले लक्षण पूरी तरह से शमित नहीं होते हैं। इन एडिशन टू दैट क्या देखना जानी चाहिए, विविधोपक्रम ज्ञानम अवेक्षित च लंघने। विविधोपक्रम में लंघन के जो हम लक्षण, हमने लक्षण बताए गए हैं, कौन से लक्षण है, विमलेन्द्रियता, सर्गोमलानाम वगैरह जो कुछ सूत्र है, उस सूत्र में जो कुछ बताया गया है वो लक्षण आपको जब तक दिखाई नहीं देते तब तक आपको लंघन करने की आवश्यकता है। So it is the upper limit of लंघन। लंघन की मर्यादा का वर्णन इस सूत्र में किया गया है। कब तक लंघन करे, जब तक सामावस्था है, जब तक सामज्वर के लक्षण उपस्थित है तब तक करें। और लंघन के लक्षण जो सूत्र स्थान में दिए हैं वो जब हमें दिखाई दे तो लंघन समाप्त कर देना चाहिए, अगले उपक्रम की ओर जाने की आवश्यकता है। So it's very clear, if we follow this there are least chances we will make any mistake. Okay, तो लंघन तो हो गया। तो लंघन के बाद क्या करना चाहिए? देखिए, युक्तम लंघित लिंगस्तु तम पेयाभिः उपाचरेत। यथा स्व औषध सिद्धाभिः मंडपूर्वाभिः आदितः। षड अहम वा मृदुत्वं वा ज्वरो यावत् अवाप्नुयात्। तस्य अग्निर् दीप्यते ताभिः समिद्भिः इव पावकः। युक्तम लंघित लिंगैस्तु जब लंघन के लक्षण उत्पन्न हो जाते हैं, उसके बाद युक्तम लंघित लिंगैस्तु तम पेया भी उपाचरेत। उस रुग्ण की चिकित्सा पेया से करनी है, मतलब जब तक सम्यक लंघन के लक्षण नहीं देते तब तक लघ्वाहार भी नहीं करना है। सिर्फ क्या करना है? जल, आइदर उष्णोदक या षडंगोदक। कब तक? जब तक लंघित लक्षण नहीं दिखाई देते तब तक। युक्तम लंघित लिंग, युक्तम लंघित लिंगस्तु तम पेया भी उपाचरे। वो पेया कैसी होनी चाहिए? यथा स्व औषध सिद्धा भी। वो पेया कैसी होनी चाहिए? वो जिस प्रकार का ज्वर है उसके जो औषध है उस औषधों से सिद्ध की हुई पेया होनी चाहिए। यथा स्व औषध सिद्धा भी मंड पूर्वाभिरादितः। मंड पूर्व, उसके दो भिन्न भिन्न अर्थ है, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। मंड पूर्व जिसमें अत्यधिक मंड है, मतलब पेया द्रव प्रधान होनी चाहिए, और मंड पूर्व जिसमें मंड प्रधान है और बाकी संसर्जन क्रम का भी वर्णन है। ओके, तस्य मंड पूर्वाभिरादितः षड अहम वा मृदुत्वम वा ज्वरो यावत अवाप्नुयात्। ये कब तक करना है? षड अहम वा मृदुत्वम वा ज्वरो यावत अवाप्नुयात्, छह दिन तक या जब तक ज्वर को मार्दव नहीं आता है, मृदु ज्वर जब तक उत्पन्न नहीं होता है तब तक यही करना है। उससे क्या लाभ हो जाता है? तस्य अग्निर्दीप्यते, उसके कारण अग्नि प्रदीप्त हो जाता है। तस्य अग्निर्दीप्यते ताभी, ताभी इस उपक्रम के कारण, समिद्भिः इव पावकः, ईंधन डालने के बाद, समिधा डालने के बाद पावक मतलब अग्नि, बाह्य अग्नि की बात कर रहे हैं, जैसे प्रदीप्त हो जाता है वैसे सामावस्था पूर्णतः निरामावस्था में कन्वर्ट होने के बाद जो अग्नि है उस पर हमने अगर आहार रूप समिधा डाली तो वो क्या हो जाता है? प्रदीप्त हो जाता है। ओके, सो युक्तम लंघित लिंगस्तु तम पेया भी उपाचरे। जैसे मैंने बताया कि यहाँ दो अर्थ निकाले गए हैं। क्या? अच्छा प्रधान पेया होनी चाहिए, मतलब सभी दिनों तक पेया ही देनी है, ये एक अर्थ है। मतलब मंड पेया यवागु वगैरह जो कहे वो बिल्कुल कुछ नहीं देना है। एक अर्थ, एक टीकाकार ने अर्थ किया है कि मंड प्रधान पेया, मंड का अर्थ है अच्छा प्रधान पेया, मतलब द्रव प्रधान पेया होनी चाहिए। सांद्र पेया वगैरह और आगे वाले जो कुछ आहार्य पदार्थ है उसमें से कुछ भी यहाँ प्रयुक्त करने का विधान नहीं है, ऐसा टीकाकार नंबर वन। और दूसरा टीकाकार क्या कहता है, मंड, मंड पूर्वाभि आदितः, प्रथम मंड का प्रयोग करना चाहिए, उसके बाद पेया का प्रयोग करना चाहिए, उसके बाद यवागु, विलेपी, यूष, रसौदन, छह दिन तक, मतलब डे वन मंड का प्रयोग करना चाहिए, डे टू पेया का प्रयोग करना चाहिए, डे थ्री यवागु का प्रयोग करना चाहिए, डे फोर विलेपी का प्रयोग करना चाहिए, डे फाइव यूषौदन, यूष और ओदन का प्रयोग करना चाहिए, और डे सिक्स रस और ओदन का प्रयोग करना चाहिए। ये दूसरे टीकाकार ने अर्थ लिया है, मतलब छह दिन तक इसका प्रयोग करना चाहिए, या मृदुत्वम च, ज्वर को मृदुत्वता ना आए। छह दिन एक उदाहरण के तौर पर दिया है, तो छह दिन का प्रोग्राम कैसे चा-, कैसे करना चाहिए, तो इस प्रकार से करना चाहिए, ये अर्थ हिमाद्री ने दिया है। और मंडप प्रधान पेया का प्रयोग करना चाहिए, ये अर्थ अरुण दत्त ने दिया गया है। अब ये पेया जो है क्यों देनी चाहिए, इसका प्रयोजन क्या है और उससे हमें क्या लाभ होने जा, होने वाला है। ताश्च भेषज संयोगात् लघुत्वाच्च अग्निदीपनाः वातमूत्र पुरीषाणां दोषाणां च अनुलोमनाः स्वेदनाय द्रवोष्णत्वात् द्रवत्वात् त्रुट्प्रशान्तये आहार भावात् प्राणाय सरत्वात् लाघवाय च ज्वरघ्नो ज्वरसात्म्यत्वात् तस्मात् पेयाभिः आदितः ज्वरान उपचरेत धीमान। पेया से कौन कौन से लाभ होते हैं? इतने लाभ हमें पेया से होते हैं। क्या क्या लाभ होते हैं? ताश्च भेषज संयोगात लघुत्वम, सॉरी लघुत्वाच्च अग्निदीपनः। सो फर्स्ट लाभ क्या साध्य होता है? अग्निदीप्ति होती है। लॉजिकली क्यों होता है? लघुत्वात् एंड भेषज संयोगात।
वो लघु गुण के होने के कारण और उस उस प्रकार के जो व्याधि प्रत्यनीक और दोष प्रत्यनीक द्रव्य है, उनसे संयुक्त होने के कारण, उनसे सिद्ध होने के कारण वो अग्नि का दीपन करती है। वातमूत्र पुरीषाणाम दोषानाम च अनुलोमन। अनुलोमन करना यह पेय का दोष, वो दोषों का अनुलोमन करती है। आप पेय के गुण अगर देखेंगे तो दोषानुलोमनी, उसका वर्णन किया गया है। सो वातमूत्र पुरुषाणाम दोषानाम च मतलब स्तंभ जो हुआ है, अवरोध जो हुआ है, वो कम करने के लिए वो आपको सहायभूत होगी। स्वेदनाय च द्रवोष्णत्वात्, वो द्रव और उष्ण गुण के कारण क्या करती है? स्वेद का उत्पन्न करती है। उष्ण गुण के कारण स्वेद उत्पन्न करने का काम करती है। अवरोध हो जाता है तो स्वेद उत्पन्न नहीं होता है, अवरोध ठीक हो जाता है तो स्वेद का उत्पन्न, स्वेद की उत्पत्ति हो जाती है। स्वेदनाय द्रवोष्णत्वात् द्रवत्वात् त्रुट प्रशांत ये आम का पचन तो हमने कर दिया है। सो जो आमज तृष्णा थी वो उष्णोदक या षडंगोदक से शमित हो गई। अगर अब उष्ण, अब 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 अगर तृष्णा है तो वो उष्ण गुण के कारण जो शोष उत्पन्न होता है उसके कारण रहती है। अगर उस अवस्था में फिर उष्णोदक दिया तो तृष्णा का शमन नहीं हो जाएगा। तो उस अवस्था में द्रव गुण प्रधान अगर पेया दी तो वो तृष्णा का शमन करेगी। सो तृष्णा का शमन क्यों होगा? द्रवत्वात् प्राण धारणम, प्राणों का धारण करेगी। क्यों? प्राण धारण, प्राण धारण मतलब क्या? बल का धारण करना, बल की वृद्धि करना, बल का रक्षण करना। बल का रक्षण पेया क्यों करेंगी? क्योंकि वो आहार है, पूरा बल जो है वो आहार पर ही निर्भर है। इसीलिए आहार भावात, आहार भाव होने के कारण, वो आहार स्वरूप होने के कारण प्राण की रक्षा करेगी, मतलब बल की रक्षा करेगी। सरत्वात लाघवाय च, सरगुणों के होने के कारण वो शरीर में लाघव उत्पन्न करेगी, वहां चिपक कर नहीं बैठेगी। ज्वरघ्न ज्वर सात्म्यत्वात्, और जैसे मैं दोषानुलोमिनी बताई वैसे पेया ज्वरघ्नि भी है, स्वभावतः वो ज्वरघ्नि है, इसलिए वो ज्वर सात्म्य है। और ज्वर सात्म्य होने के कारण ज्वरघ्न भी है। मतलब ज्वर की संप्राप्ति में जितने जितने महत्वपूर्ण पड़ाव है, जितने जितने महत्वपूर्ण लक्षण है, उन सभी लक्षणों का शमन करने के लिए, उन सभी संप्राप्ति के जो पड़ाव है उनका भंग करने के लिए पेया सहाय्यभूत होती है। इसीलिए पेया का विधान यहाँ किया गया है।
नौ, पेयपान की मर्यादा, कब तक पेया देनी चाहिए? षड अहम वा मृदुत्वम वा ज्वरो यावत अवाप्नुयात। एक मत क्या है? षड अहम, छह दिन तक ये करना चाहिए। मतलब कैसे करना चाहिए? एक मत तो मैंने बता दिया है हेमाद्री का, पहले दिन मंड, उसके बाद पेया, उसके बाद आगे आगे वाले जो आहार्य पदार्थ है उनका प्रयोग करना है। और दूसरा मत जो है वो छह दिन तक सिर्फ पेया ही देनी है। और मैंने आपको पहले बताया कि पेया कब देनी है, जब सम्यक लंघित लक्षण उत्पन्न हो जाते हैं। मतलब छह दिन में भी जब तक सम्यक लंघित लक्षण उत्पन्न नहीं होते हैं तब तक निराहार, पेया भी नहीं। जब सम्यक लक्षण उत्पन्न हो जाते हैं उसके बाद पेया का प्रयोग करना चाहिए। और उस वो कितने दिन तक करना चाहिए? तो छह दिन तक करना चाहिए। हाँ? षड अहम वा मृदुत्वम वा ज्वरो यावत अवाप्नुयात। इसके दो अर्थ होते हैं, क्या करने चाहिए? षड दिन तक करना चाहिए। अब यह प्रश्न उठता है कि मृदुत्वम च ज्वरो यावत अवाप्नुयात, आपने पेया से आपको साध्य क्या करना है यह तो बता दिया। जब तक ज्वर का मृदुत्व नहीं आता है तब तक आपको पेयपान करना है, सॉरी पेयापान करना है, पेयपान नहीं पेयापान करना है। अगर जो साध्य करना है वो आपको अगर बता दिया है तो वो इतने दिन करना चाहिए, ये बताने की आवश्यकता क्या है? साध्य जब तक साध मतलब साध्य जब तक हमें प्राप्त नहीं होता, उस अवस्था तक हम जब तक नहीं पहुंचते तब तक वो हम करते रहेंगे। उसके लिए छह दिन लगे, पांच दिन लगे, सात दिन लगे या दस दिन लगे, तो छह दिन बताने की आवश्यकता क्या है? उसके दो अर्थ हो सकते हैं। नंबर एक, जिस अवस्था की, जो जिस जिस साध्य की हम अपेक्षा कर रहे हैं वो साध्य जो है वो प्रायः छह दिन में साध्य हो जाता है। ओके, प्रायः छह दिन में साध्य हो जाता है। वो प्राप्त हुआ तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अब यह प्रश्न उठता है कि that is there is also possibility कि जो हमारा साध्य है वो छह दिन से पहले ही प्राप्त हो जाएगा या छह दिन के बाद भी प्राप्त हो जाएगा। प्रायः छह दिन में प्राप्त होता है, इट्स ओके, लेकिन वो पहले या बाद में अगर प्राप्त हो जाता है तो क्या करना है? उसके लिए विधान बताए, षट दिन पूर्व ज्वर मार्दव, अगर ऐसा उत्पन्न हो गया तो उसमें भी दो विचार है।
उसमें क्या विचार है? उसमें दो विचार ऐसे हैं कि षट दिन इसलिए बताया गया है कि उसके पूर्व भी अगर ज्वर मार्दव उत्पन्न हो गया तो भी, फिर भी व्याधि स्वभाव के कारण छह दिन तक पेया का ही प्रयोग करना चाहिए, अन्य किसी उपक्रम का प्रयोग नहीं करना चाहिए। और दूसरा एक मत प्रवाह है, अन्य दिन जब ज्वरमार्दव आ जाएगा तो पेया का साध्य, पेया का जो, पेया से जो साध्य करना है वो साध्य हो गया, तो उसके आगे क्या करना चाहिए? यूषादि उपक्रम करने चाहिए। आगे वाले जो आहार्य द्रव्य है, योग है, उनका प्रयोग करने की आवश्यकता है। ओके, सो ये दो अर्थ निकलते हैं। और अगर छह दिन में भी ज्वरमार्दव उत्पन्न नहीं होता है तो क्या करना है? जब तक ज्वरमार्दव उत्पन्न नहीं होता तब तक पेयापान कंटिन्यू करना है। मतलब छह दिन ये लक्षण मात्र है, सामान्यतः दिखाई देता है, इसीलिए छह दिनों का वर्णन किया गया है। लेकिन जो हमारा साध्य है वो पहले भी प्राप्त हो सकता है। पहले अगर प्राप्त हो गया तो छह दिन तक पेयपान करना है, और अगर वो छह दिन के बाद भी प्राप्त नहीं होता तो जब तक हमें हमारा साध्य प्राप्त नहीं होता तब तक पेया कंटिन्यू करनी है। It is very important. पेया से हमें प्राप्त करना क्या है, क्या फल हमें प्राप्त होगा? तस्याग्निर्दीप्यते ताभिः समिद्भिः व पावकः, जो हमने देख लिया है वो समिद्भिः व पावकः, जैसे समिधा डालने के बाद अग्नि प्रदीप्त हो जाता है, वैसे इससे अग्नि प्रदीप्त हो जाता है। ओके, सो नाउ पेयपान तो करना है, लेकिन पेयपान करना है तो अब हमें कौन कौन सी पेया उपलब्ध है इसके बारे में वर्णन किया गया है। It is ten twenty but we will continue for ten fifteen minutes more, क्योंकि अगर हमें चार सत्रों में ज्वर समाप्त करना है तो सत्र वन टू थ्री फोर में कितने कितने सूत्र कंप्लीट करने हैं इसका एक टाइम टेबल बनाया गया है, और वो अगर डिस्टर्ब हो जाएगा तो चार सत्रों में हम ज्वर पूर्ण नहीं कर सकेंगे। इसीलिए there is less possibility that we will finish by ten thirty, we may need more ten fifteen minutes. Okay, so अब पेय पेया का पान करना है तो पेया पान करने के लिए कौन कौन से साधन हमारे पास उत्पन्न है, उपस्थित है, जिनका प्रयोग हम कर, कर सकते हैं, इसके बारे में चर्चा अभी की है।
प्रागलाज पेयाम सुजराम सशुंठी धान्य पिप्पलिम ससैंधवाम तथा अम्लार्थी ताम पिबेत सह दाडिमम। प्राग सर्वे सर्वप्रथम सबसे पहले क्या करना चाहिए? लाज पेयम, पेया भी, भी प्रायः पेया जो है वो तंडुल की बनाई जाती है, लेकिन यहाँ क्या विधान किया है? प्राक सबसे पहले। अरे आपको देख आ, आप देख रहे हैं कि वो निरामावस्था आ गई है, अग्नि प्रदीप्त हो गया है, सब कुछ हो गया है, लेकिन फिर भी तंडुल से उत्पन्न पेया और लाजा से उत्पन्न पेया, इसमें लाजा से उत्पन्न पेया अत्यधिक लघु होने के कारण it is always better to start from लघु द्रव्य। सो प्राग लाज पेयाम सुजराम, वो कैसी है? सुजर, अच्छी तरह से उसका पचन हो जाता है। और वो भी कैसी बनानी है? सशुंठी धान्य पिप्पलिम, वो शुंठी धान्यक और पिप्पली इनसे सिद्ध करनी है। और उसमें प्रक्षेप क्या डालना है? उसमें सैंधव डालना है। ओके, सो क्या सर्वप्रथम क्या करना चाहिए? तो उसकी मतलब लाज पेया देनी चाहिए, और वो भी शुंठी धान्यक और पिप्पली। उससे क्या हो जाएगा? और उसकी यहाँ इसके अवस्था का वर्णन नहीं है, चरक में इसके अवस्था का वर्णन किया गया है। क्या अवस्था बताएंगे? जब वो रुग्ण क्षुद्वान हो जाएगा, अग्नि जब उसका अल्प होगा, और सबसे पहले ये तीन अवस्था अगर मिलती है तो ही इस पेया का प्रयोग करना चाहिए। और उसका फल ज्वरापहम, ज्वर हरण, उसका फल क्या है? वो ज्वरघ्न पेया है, ज्वर का आनंद, ज्वर का औषध है, ज्वरघ्न पेया ऐसा बताया गया है। मतलब उसका फल क्या है? सिर्फ उसका फल सुजरत्व वगैरह नहीं है, तो ज्वरघ्न का व्याधि प्रत्यनीक काम करना यह भी इसके इस पेया का काम है। ओके, उसमें एक छोटी सी सब अवस्था उत्पन्न हो जाती है, यथा तथा अम्लार्थी। उसमें अगर कभी कभी क्या होता है कि अम्ल रस की इच्छा उत्पन्न हो जाती है, तब क्या करना चाहिए? यार अम्ल रस नहीं देना चाहिए ज्वर में, ज्वर में सिर्फ तिक्त रस का प्रयोग करना चाहिए। ओके, तो अम्ल देना ही नहीं चाहिए, ऐसा तो नहीं है। तथा अम्लार्थी जो इच्छा उत्पन्न हो जाती है वो दोषों के वृद्धि क्षय के कारण उत्पन्न हो जाती है। विपरीत गुणेच्छा च प्रद्वेषो वृद्धि हेतुषु विपरीत गुणेच्छा च, सूत्र स्थान में हमने देख लिया है। विपरीत गुणों की इच्छा उत्पन्न होना यह दोष से संबद्ध लक्षण है। इसीलिए अगर चिकित्सा दरमियान, चिकित्सा के वक्त अगर कुछ इच्छा है, कुछ लक्षण रुग्ण बताता है, तो उनकी ओर ठीक तरह से ध्यान देने की आवश्यकता है। तो इसकी ओर हमारा ध्यान खींचा गया है कि अम्लार्थी रुग्ण है तो क्या करना चाहिए? तो ऐसे अम्ल द्रव्य का प्रयोग करना चाहिए जो ज्वर के लिए हितकर हो। तो ऐसा द्रव्य कौन सा है? दाड़िम है। ओके, सो दाड़िम का प्रयोग इस पेया में अगर अम्लार्थी रुग्ण है तो उसके लिए करने की आवश्यकता है।
उसके बाद भिन्न भिन्न अवस्थाओं में भिन्न भिन्न कौन कौन सी पेयाओं का प्रयोग करना चाहिए इसके बारे में वर्णन किया है। वहाँ हमें सोचने की जरूरत ही नहीं है, उसकी अवस्था उस सूत्र में दे दी गई है। सृष्ट विट बहुपित्तो वा सशुंठी माक्षिकाम हितम, सॉरी हिमाम। शीत पेया का प्रयोग करना चाहिए। कब करना चाहिए? सृष्ट विट और बहुपित्त। बहुपित्त अवस्था है और विट मल प्रवृत्ति कैसी है? सृष्ट है, शिथिल या द्रव मल प्रवृत्ति है और बहुपित्त ऐसी अवस्था है, तो इस अवस्था में पेया शीत देनी चाहिए, उष्ण नहीं देनी चाहिए, जो प्रायः हम उष्ण देते हैं। ओके, और वो कैसी होनी चाहिए? शुंठी और माक्षिक युक्त होनी चाहिए। शुंठी और यह द्रवगुण प्रधान संप्राप्ति है यहाँ, तो उसका शोषण करने के लिए और अग्निदीपन करने के लिए शुंठी जैसा द्रव्य महत्वपूर्ण काम करेगा। ओके, सो और शीत है, दूसरा क्या है, पित्त अधिक है और माक्षिक भी इसमें मिलाया गया है, तो उष्ण पेया और माक्षिक एक साथ तो हम नहीं दे सकते। तो सृष्ट विट बहुपित्तो वा सशुंठी माक्षिकाम हिमाम। सो सृष्ट विट है, शिथिल द्रवमल प्रवृत्ति है और बहुपित्तावस्था है, तो शोषण करने वाली शुंठी और माक्षिक के साथ हिम मतलब शीत पेय का पान करने की आवश्यकता है। तो मतलब द्रवगुण प्रधान संप्राप्ति और शोषण गुण की अपेक्षा हो तो इस पेय का प्रयोग करना चाहिए। बस्त्यादि शूलिनः बस्ती पार्श्व बस्ती पार्श्व शिरशूली व्याघ्री गोक्षुर साधितः। जब ज्वर में ऐसी अवस्था उत्पन्न हो जाती है बस्ती पार्श्व शिरशूल, तो क्या करना चाहिए? व्याघ्री और गोक्षुर इनसे सिद्ध, ये बहुत सारी पेयाओं का प्रयोग किया गया है और जहां पेया नहीं तो इनमें से जो द्रव्य है उनका प्रयोग औषध के तौर पर किया गया है, तो उस अवस्था में उत्पन्न लक्षण अत्यधिक शीघ्र गति से कम हो जाते हैं। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. जितनी पिन पॉइंट अवस्था हम निश्चित कर सकते हैं उतना पिन, उतनी पिन पॉइंट द्रव्यों का चयन कर सकते हैं, उतनी हमारी सिद्धि जल्दी जल्दी हो जाती है। ओके, सो बस्ती पार्श्व शिरशूली व्याघ्री व्याघ्री गोक्षुर साधिताम। बस्ती पार्श्व और शिरशूल अगर ऐसी स्थिति है तो कंटकारी और गोक्षुर सिद्ध पेया का प्रयोग करना चाहिए। सो इन लक्षणों की ओर देखेंगे तो लगता है कि मूत्रोदावर्त, मूत्र संबद्ध कुछ ना कुछ लक्षण है और वहां वात प्रकोप होने के बाद वो प्रतिलोम वायु हो जाता है, तो मूत्रोवार्त मूत्रोदावर्त ऐसी अगर अवस्था उत्पन्न हो जाती है और वो भी किसमें, ज्वर में, तो इस पेया का प्रयोग करना चाहिए। ज्वरातिसारिण, ज्वर और अतिसार एक साथ उत्पन्न हो जाते क्या हो जाते हैं। आप अगर योग रत्नाकर में देखेंगे तो ज्वरातिसार नाम का एक भिन्न व्याधि वर्णन किया गया है। दोनों व्याधि जो है वो आमाशय समुद्भूत होने के कारण उनकी चिकित्सा एक ही दिशा में जाती है। पृष्णिपर्णी बला बिल्व नागरोत्पल धान्य कही सिद्धाम ज्वराति सार्यामलाम पेयाम दीपन पाचनीम। और दीपन पाचन करने वाली पेया इसमें प्रयुक्त करनी है, वो कैसी करनी है? अम्ल गुणयुक्त वाली होनी चाहिए। ज्वर और अतिसार ये दो लक्षण अगर उपस्थित है तो पृष्णिपर्णी बला बिल्व नागर उत्पल धान्यक, इसमें से द्रव्य देखेंगे तो वो भी ज्यादातर द्रव्य शोषण करने वाले हैं। मतलब अगर ज्वर में मतलब कोष्ठ संबद्ध दोष है, दोष कोष्ठ में ही है लेकिन स्वयं प्रवृत्त है, अतिसार हो रहा है मतलब दोष स्वयं प्रवृत्त है, अगर ऐसी स्थिति है तो उसमें हम इस पेया का प्रयोग कर सकते हैं। हिद्मादि युक्त पेया रस्वेन पंचमूलेन हिद्मारुक श्वास कासवान, रस्व पंचमूल लघु पंचमूल सिद्ध पेया का प्रयोग करना चाहिए। कब करना चाहिए? हिक्का रुक श्वास कास। देखिए ये सभी लक्षण जो है वो आमाशयस्थ वात प्रकोप है और प्रतिलोम हो गया है, ऐसी अगर स्थिति है मतलब आमाशयगत वात में ये सभी लक्षण मिल जाते हैं। ओके, सो दोष अगर आमाशय में ही संकुचित मतलब सीमित है और वात प्रधान लक्षण है, अगर ऐसी स्थिति है तो हम इस पेया का प्रयोग कर सकते हैं। हिद्मारुक श्वास कासवान लघु पंचमूल सिद्ध पेया मतलब आमाशयस्थ वात प्रधान दोष अगर ऐसी स्थिति है तो इस पेया का प्रयोग कर सकते हैं। कफार्तस्थ पेया, कफ से पीड़ित अगर रुग्ण है तो उसके कौन सी पेया देनी चाहिए? पंचमूलेन महता, प्रायः कफाधिक्य में पेया नहीं देते हैं लेकिन देने का विधान है तो कैसे देनी चाहिए? पंचमूलेन महता कफार्तो यव साधिताम विबद्ध वर्चः स यवाम पिप्पली आमलकैः कृताम यवागुम ससर्पिषा भृष्टाम मलदोषानुलोमिनीम। दो पेयाएं वर्णन की गई यहाँ। पंचमूलेन महता, महता बहुत बृहत पंचमूल, यव साधिताम मतलब पेया बता बनाते वक्त पंचमूल और यव दोनों उसमें डालने, क्या क्वाथ में ही, क्वाथ करते वक्त तो यवागु उसमें डालनी है, पंचमूल बृहत पंचमूल और यवागु। ओके, वो कफ से पीड़ित रुग्ण है तो बृहत पंचमूल और यवागु शुद्ध पेया देनी चाहिए। और दूसरी अवस्था कौन सी? उसी अवस्था में कफाधिक अवस्था में ही अगर विबद्ध वर्चः, वर्चस विबद्ध है, ऐसी अगर अवस्था उत्पन्न हो गई तो विबद्ध वर्चः सयवाम पिप्पली आमलवक ही कृताम, यव के साथ पिप्पली और आमलक सिद्ध यवागु सॉरी पेया देने का विधान किया गया। मैं यवागु पेया इट्स ओके. हाँ, विबद्ध वर्चः स यवाम पिप्पली आमलक ही कृताम यवागुम, और वो भी कैसी है? सर्पिषा भृष्टाम, घी से उसको भ्रष्ट करना है, मतलब क्या करना है? उसको तड़का देना है। और वो करेगी क्या? मल दोषानुलोमिनी, मल और दोषों का अनुलोमन करेगी। जैसे हमने इस अवस्था में देख लिया कि कोष्ठाश्रित स्वयं प्रवृत्त दोष है तो इस पेय का प्रयोग करना चाहिए। तो यह कोष्ठाश्रित विबद्ध दोष है, कफ प्रधान कोष्ठाश्रित विबद्ध दोष है, तो इस पेय का प्रयोग करना चाहिए।
विबद्ध शूल युक्त चविका पिप्पली मूल द्राक्षा आमलक नागर ही कोष्ठे विबद्धे सरुचि। विबद्धावस्था में भी, लेकिन यहाँ क्या है, सिर्फ़ अनुलोमन करने की अपेक्षा है। तो यहाँ क्या उत्पन्न हो गया है, यहाँ शूल उत्पन्न हो गया है, मतलब विबद्धावस्था का बल, मतलब दोषों का बल यहाँ अत्यधिक है, इसीलिए मतलब विबद्ध विबंध जितना ज़्यादा उतना उससे उत्पन्न होने वाले उपद्रव ज़्यादा। तो यहाँ शूल उत्पन्न हो रहा है, तो यहाँ पहली पेया के अपेक्षा ज़्यादा बलवान द्रव्यों की, वीर्यवान द्रव्यों की आवश्यकता है, इसलिए अलग से पेया का वर्णन किया गया है। चविका पिप्पली मूल द्राक्षा आमलक नागर ही कोष्ठे विबद्धे, विबद्धे कोष्ठे सरुचि। अगर ऐसी अवस्था है तो चविकादि पेया का प्रयोग करना चाहिए। देखिए इसमें रूक्ष और स्निग्ध द्रव्य और अनुलोमन और पाचन करने वाले द्रव्य है, तो स्निग्ध गुण की अपेक्षा है, उष्ण गुण की अपेक्षा है और पाचन और अनुलोमन की अपेक्षा है। ऐसी अगर स्थिति है तो इस पेया का प्रयोग करना चाहिए। परिकर्ति, परिकर्तिन, परिकर्तिका, हमने परिकर्तिका शब्द को मर्यादित कर दिया है, उसको रेस्ट्रिक्ट कर दिया है सिर्फ़ गुद संबद्ध लक्षण के लिए। लेकिन आप अगर लक्षण, मतलब इस लक्षण का जो स्पष्टीकरण, उस पर टीका भिन्न भिन्न टीकाकारों ने लिखी है, उनको आप अगर देखेंगे तो आपको ध्यान में आ जाएगा कि it is not a लक्षण which is related to गुद only, it can take place at any other place also. So यह परिकर्तिन कोष्ठे छेदनमेव अनुभव, कोष्ठ में छेदन जैसी पीड़ा जब होती है तो उसको परिकर्तिका बोलते हैं। Okay, so it is not only related to गुद, it is it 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 may be related to any other organ. छेदन इव पीड़ा, अगर ऐसी स्थिति है तो हमें क्या करना चाहिए, तो हमें परिकर्तिका शब्द का प्रयोग करना चाहिए। अगर ऐसी स्थिति यहाँ उत्पन्न हो जाती है तो हमें क्या करना है, इस पेया का प्रयोग करना चाहिए। कोला, कोल वृक्षाम्ल कलशी धावनी श्रीफलैः कृताम। तो इन द्रव्यों की ओर देखेंगे। परिकर्तिका अगेन क्या है, शूल का एक विशेष है, तो यहाँ भी क्या है, अनुलोमन करना ही हमारी चिकित्सा है। सो ज्यादातर द्रव्य देखेंगे तो अम्ल गुण वाले, अम्ल गुण वाले होने के कारण वो स्निग्ध और उष्ण गुण वाले हैं, इसीलिए वो अनुलोमन करते हैं। तो स्निग्ध अनुलोमन करना, ऐसी अपेक्षा जब हो तब इस पेया का प्रयोग करना चाहिए। अब दूसरी एक पेया बताई गई है, अस्वेद निद्रस्तृष्णार्थः सीता आमलक नागरैः सीता बदर मृद्वीका सारिवामुस्त चंदनैः तृष्णा छर्दि परिदाह ज्वरग्निम क्षौद्र संयुताम।
इसमें भी दो पेया बताई गई है। अस्वेद निद्रस्तृष्णार्थः सीता आमलक नागर ही सीता आमलक और नागर मतलब शुंठी, इससे सिद्ध पेया का प्रयोग करना चाहिए। कब? अस्वेद निद्रस्तृष्णार्थः, स्वेद उत्पन्न नहीं हो रहा है, अनिद्रा है और तृष्णा से पीड़ित रुग्ण है, ऐसी अगर स्थिति है। देखिए, तृष्णा, सीता, ओके, उसके बाद अस्वेद शुंठी, ओके, सो गुण और उत्पन्न लक्षण, इनमें से कैसे कैसे रिलेशन है, यह अगर हम सोचते जाएँगे तो हमारे ध्यान में आ जाएगा। ओके, सो अगर हमने ऐसे ज्यादातर योगों का अध्ययन किया तो वी कैन डिजाइन योग, लेकिन इसके लिए बहुत सारे योगों का बहुत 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 बार तक अध्ययन करने की आवश्यकता है। सीताबदर मृद्विका सारिवा मुस्त चंदन ही तृष्णा छर्दी परिदाह। तृष्णा छर्दी परि उष्ण गुण का अत्यधिक मात्रा में उष्ण गुण बढ़ गया है, शैत्य की आवश्यकता है, तो अम्ल गुण वाला, लेकिन पाचन भी करना है तो अम्ल गुण का प्रयोग किया गया है, शीत वाले द्रव, शीत द्रव्यों का प्रयोग किया गया है। ओके, सो अगर औष्ण्याधिक्य है तो अम्ल रस जो पाचन भी करेगा और शीत स्पर्श होने के कारण उष्ण गुण के लिए भी उपयुक्त है, ऐसे द्रव्य का हम प्रयोग यहाँ करेंगे। उसके बाद क्या करना चाहिए? कुर्यात पेय औषधैः एव रसयूषादिकान अपि। जो हमने पहले देखा था ना कि छह दिन के लिए हम आगे वाले संसर्जन क्रम के जो द्रव्य है उनका भी प्रयोग करने कर सकते हैं, तो अगर उनका प्रयोग करने का निर्णय हमने कर लिया रुग्ण की अवस्था के अनुरूप, तो जो अन्य द्रव्य है, कौन से? मांस रस, यूष, पानीय मस्तु, तक्र, अन्य व्यंजन, इनमें से उनमें से किसी भी आहार्य कल्पना का चयन हमने कर लिया तो वो आहार्य कल्पना भी जो द्रव्य पेया के लिए हमने यहाँ बताए गए हैं उनकी सहायता से आप सिद्ध कर सकते हैं और उनका प्रयोग कर सकते हैं, उनका फल भी वैसा ही होगा। It's very important, it is a guideline for us to design new yoga. Okay, now यहाँ तक हमने क्या देख लिया, पेया का पान कब, कैसे, कहाँ कहाँ, कौन कौन सी पेयाओं का प्रयोग करना चाहिए इसके बारे में। लेकिन क्या हमेशा पेया का ही प्रयोग करना चाहिए? उसका कोई निषेध है ही नहीं, ऐसी तो स्थिति है, हो ही नहीं सकती। Absolute correct and absolute wrong, ऐसा कुछ हो ही नहीं सकता।
अगर ऐसी स्थिति है तो पेया कब, पेया का प्रयोग कब नहीं करना चाहिए, इसके बारे में आगे आगे बताने की आवश्यकता है। तो उसका वर्णन आगे वाले सूत्र में किया गया है। मध्योद्भवे मध्य नित्य पित्त स्थान गते कफे ग्रीष्मे तयोः वा अधिकयोः तृच्छर्दि दाह पीड़िते ऊर्ध्वं प्रवृत्ते रक्ते च पेयाम न इच्छन्ति। पेया न इच्छन्ति, पेया की इच्छा नहीं करनी चाहिए, पेया का प्रयोग नहीं करना चाहिए। कब? मध्यभूते, मध्योद्भूते ज्वरे। मध्योद्भूत, मध्य से उत्पन्न ज्वर है, मध्य नित्य पुरुष है, पित्त स्थानगते कफे, पित्त स्थानगत कफ है मतलब ग्रहणिस्थ कफ है, या अन्य पित्त स्थान में एग्जाम्पल दिया, अन्य पित्त स्थानगत कफ है, ग्रीष्म ऋतु है, तयो हो वा अधिकयो हो, तयो हो मतलब पित्त और कफ का आधिक्य है, ऐसी अगर स्थिति है तो त्रुट दाह पीड़ित है, त्रुट सर्दी और दाह इन लक्षण, ये लक्षण जो है वो अत्यधिक मात्रा में उपस्थित है। ऊर्ध्वम प्रवृत्त रक्ते च, ऊर्ध्व प्रवृत्त रक्त है मतलब ऊर्ध्व का रक्त पित्त जैसी अवस्था उत्पन्न हो गई है, अगर ऐसी स्थिति है तो इन स्थितियों में पेया का प्रयोग नहीं करना चाहिए। यह भी व्याधि स्वभाव ये कारण दिया गया है, लेकिन इन अवस्थाओं को अगर हम ठीक तरह से सोचेंगे तो दिखाई देता है कि इनमें से बहुत सारी अवस्थाएँ कफ और पित्त संबद्ध है, रक्त संबद्ध अवस्थाएँ हैं और द्रव गुण इसमें महत्वपूर्ण रोल करता है। सो द्रव गुण संबद्ध संप्राप्ति अगर ज़्यादा है तो दिखाई देता है कि कफपित्त संबद्ध मतलब द्रव गुण संबद्ध अगर संप्राप्ति है, द्रव गुण का रोल उसमें अत्यधिक है, तो पेया देते देने से पहले हमें सोचने की आवश्यकता है। अगर ऐसी स्थिति है तो वहाँ क्या करना चाहिए? तेषु तो ज्वरापहे ही फलरसै ही अद्भिः वा लाजतर्पणान पिबेत सशर्करा क्षौद्रान। तेषु तु, तेषु ऐसी अवस्था में तो तर्पण ही नहीं करना है क्या? आहार निरामावस्था तो उत्पन्न हो गई, आहार सेवन की अवस्था उत्पन्न हो गई, पेया नहीं देनी है तो क्या करना है? तर्पण करना है। कैसे करना है? ज्वरापहे ही फल रस ही अद्भि वा। ज्वरापह फल रस और ज्वरापह फल जो है उनका अद्भि, उनका जल, उनका जल मतलब उनका क्वाथ, उनके साथ लाज तर्पण देना चाहिए। वो कैसे होना चाहिए? सशर्करा क्षौद्र, शर्करा और क्षौद्र के साथ देना चाहिए। लाज तर्पण कैसा होना चाहिए? शर्करा और मधु के साथ, मधुयुक्त होना चाहिए। और वो किसके साथ देना चाहिए? तो इन फल रसों के साथ देना चाहिए। सो ज्वरघ्न फल रस कौन कौन से हैं उसका वर्णन मेरे ख्याल से चरक या किसी टीका में है, रेफरेंस में भूल गया। द्राक्षा दाड़िम खर्जूर प्रियालय सपरुषक तर्पणार्हेषु कर्तव्यम तर्पणम ज्वरनाशनम। ये ज्वरनाशन तर्पण के लिए कौन कौन से द्रव्यों का प्रयोग करना और कितना दिया है आपको? द्राक्षा, दाड़िम, खर्जुल, प्रियाल, परुषक, इनमें से जो आप तो युक्त लगे एक या ज्यादातर भी तो उनका आप प्रयोग कर सकते हैं। सो, अगर पेया निषिद्ध है तो तर्पण का प्रयोग करना चाहिए और तर्पण के लिए ज्वरघ्न फल रस या ज्वरघ्न फलों के क्वाथ और उसके साथ लाजा तर्पण जिसमें शर्करा और क्षौद्र मिलाया हुआ है, इसका प्रयोग करना चाहिए। इतना सब होने के बाद अब हमें नेक्स्ट आहार्य कल्पना जो गुरु कल्पना है उसकी ओर जाने का विधान किया गया। वो कौन सी है? ततो जीर्णे तो तर्पणे यवाग्वाम वा औदनम, यवाग्वाम वा ओदनम क्षुद्वान अश्नीयात भृष्टतंडुलम दकलावणिकैः यूषैः रसैः वा मुद्गलावजैः। ततो उसके बाद, उसके बाद क्या करना है? जीर्णे तो तर्पणे, जिस तर्पण की हमने चर्चा की उसका वो अगर जरण हो गया, पूरी तरह से पाचन हो गया तो, या यवाग्वाम वा उसका भी जरण हो गया, मतलब आइदर वी विल गिव यवागु, और अगर यवागु निषिद्ध है तो तर्पण, मतलब इन दोनों में से कुछ ना कुछ एक ही द्रव्य का हम प्रयोग करेंगे। वो जो द्रव्य का प्रयोग हमने किया है उस द्रव्य का प्रयोग करने के बाद वो अब जब जीर्ण हो जाता है, मतलब उसके बाद जो द्वितीय अन्न काल आता है तो उस वक्त क्या करना चाहिए? ओदन देना चाहिए। लेकिन ओदन देने से पहले क्या देखना चाहिए? क्षुद्वान, उसका क्षुद्बोध ठीक तरह से हुआ है कि नहीं हुआ है वो देख लेना चाहिए। और वो ओदन भी कैसा होना चाहिए? भृष्ट तंडुलम, तंडुल भी भृष्ट करके उसका ओदन बनाना, बनाना चाहिए, मतलब उसको लघुतर बनाने की आवश्यकता है। और वो किसके साथ लेना चाहिए? दकलावणिकैः यूषैः रसैः वा मुद्गलावजैः। इसके भिन्न भिन्न अर्थ निकाले जाते हैं, लेकिन दो अर्थ मैं यहाँ आपको बताता हूँ। अगर आपको इच्छा है तो आप भिन्न भिन्न टीकाकारों ने निकाले हुए भिन्न भिन्न अर्थ देख सकते हैं। ज्यादातर अर्थों की उसकी ओर जाने के बजाय how to use it is more important because it is applied. Okay, so दकलावणिकैः मतलब एक अर्थ जो है वो मैंने यहाँ आपके लिए लिखा है यहाँ, भृष्ट तंडुल जो ओदन, वो कैसे देना चाहिए? मुद्गयूष या रसैः, वो रस कैसा होना चाहिए? लावज दकलावणिक। दकलावण के भी भिन्न भिन्न अर्थ निकाले गए हैं। ओके, उसमें द्रव अधिक हो, उसमें लवण अधिक हो, ऐसे भिन्न भिन्न अर्थ उसमें निकाले गए हैं, वो आप टीका में दे सकते हैं, देख सकते हैं। लेकिन वो जो तंडुल है वो तंडुल किसके साथ खाना है? आइदर मुद्गयूष या लावाज में लावा मांस, जो दकलावणिक मतलब अत्यधिक मात्रा में द्रव हो और उसमें अल्प मात्रा में लवण मिलाया हुआ हो, ऐसा होना चाहिए।
अब इतना सब आहार्य द्रव्य बनाने मतलब बताने के बाद वो उस अधिकरण का उपसंहार करते हैं। इत्यहम षड अहो नेयो बलम दोषम च रक्षतः। इत्यहम इस प्रकार से षड अहो छह दिन तक नेयो, नेयो उस रुग्ण को, रुग्ण का मतलब तर्पण करना है, उसको खींचना है। कितने दिन तक? छह दिन तक। इत्ययम षड अहो नेयो बलम दोषम च रक्षता। बलम, बल और दोष इनकी रक्षा करते करते हमें छह दिन तक रुग्ण को इस अवस्था में रखना है। बलम दोषम च रक्षता, ये इस शब्द का प्रयोग क्यों किया गया है? इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. बल की रक्षा करने के लिए प्रायः संतर्पण की ओर जाना जाता, जाना पड़ता है और दोषों की रक्षा करने के लिए प्रायः अपतर्पण की ओर जाना पड़ता है। सो यहाँ जो कुछ आप करने वाले हैं वो नाति संतर्पण अपतर्पण, ज्यादा संतर्पण भी नहीं होना चाहिए और ज्यादा अपतर्पण भी नहीं होना चाहिए, मध्यम मार्गाश्रित होना चाहिए। इसका विधान यहाँ किया गया है। इतना सब होने के बाद अब हमें क्या करना चाहिए? छह दिनों के बाद प्रायः, it is very important, otherwise जो कंडीशन बताई गई है वो उस अवस्था में हम प्राप्त, हम, हम मतलब रुग्ण जब उस अवस्था को प्राप्त हो जाएगा तब कषायपान की चर्चा करनी चाहिए। ततः पक्वेषु दोषेषु लंघनाद्यैः प्रशस्यते कषायो दोषशेषस्य पाचनः शमनोऽथवा। तो कौन से अवस्था में कषायों का प्रयोग करना चाहिए? ततः पक्वेषु दोषेषु, जब दोष पक्व हो जाएँगे, मतलब क्या हो जाएँगे? निराम हो जाएँगे। किससे? लंघनाद्य ही, लंघनादि उपक्रम जो हमने अभी बताए गए हैं, हमने बताया है, उनका प्रयोग करने के बाद जब दोष पूरी तरह से पक्व अवस्था में जाएँगे, उस अवस्था जब वो अवस्था जब आ जाएगी तब कषाय का प्रयोग करना चाहिए। तो उस अवस्था में कषाय का उद्देश्य क्या है? दोष शेषस्य पाचन शमनोथवा, शेष दोषों का पाचन करना है या दोषों का शमन करना है। जब वो शेष दोषों का पाचन कहते का, शब्द का प्रयोग करते हैं तो पूरी तरह से निरामावस्था प्राप्त नहीं हुई है, अल्प सामावस्था है, मतलब पक्व प्राय, अत्यधिक मात्रा में पाचन हो गया है लेकिन थोड़ा सा रह गया है। अगर ऐसी स्थिति है तो उसमें दोषों का पचन करने के लिए, मतलब साम दोषों का पचन करने के लिए, और अगर पूरी तरह से निरामावस्था प्राप्त हुई है तो दोषों का शमन करने के लिए कषायों का प्रयोग करने की आवश्यकता है। कौन से कषायों का प्रयोग करना चाहिए? तिक्तः पित्ते विशेषेण प्रयोज्यः कटुकः कफे।
विशेष, विशेषतः तिक्त रस का प्रयोग पित्ते, पित्ते मतलब पित्तज ज्वरे, ओके, विशेषतः पित्तज ज्वर में तिक्त रस का प्रयोग करना चाहिए। हमने तो देख लिया, तो विशेष शब्द का प्रयोग विशेषेण कटुकः कफे, ऐसा करना है क्या? ऐसा नहीं करना है, क्योंकि जैसे हमने देख लिया है कि तिक्त रस ये व्याधि प्रत्यनीक रस है। सो व्याधि प्रत्यनीक रस होने के कारण आप पित्तज ज्वर, कफज ज्वर, कफ वातज ज्वर, इन तीनों प्रकारों में या द्वंद्वज और सन्निपात, इनमें भी तिक्त रस के द्रव्यों का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन विशेषतः अत्यधिक मात्रा में उनका प्रयोग कब होना चाहिए? वह पित्ताधिक अवस्था में होना चाहिए। तिक्तः पित्ते विशेषेण प्रयोज्यः, कटुकः कफे। और कफे के लिए किस, जब कफ प्रधान अवस्था हो तो कटु रस वाले कषायों का प्रयोग करने की आवश्यकता है। लेकिन वहां एक मतलब वो चर्चा आप किसकी कर रहे हैं? रसों की कर रहे हैं। तो तिक्त रस के द्रव्य point number one which is very important. Point number two कटु रसयुक्त कषाय, उनका भी विधान किया है। लेकिन एक विधान किया है कि जिसका प्रयोग हमें करना ही नहीं चाहिए, वो क्या है? पित्त श्लेष्म हरत्वे अपि कषायः स न शस्यते नवज्वरे, मलस्तंभात कषायो विषमज्वरम कुरुते अरुचि भृल्लास अहिद्मा आत्मान आदिकान अपि। पित्त श्लेष्म हरत्वे अपि कषायः न शस्यते। पित्त श्लेष्म हरत्व ऐसा गुण होने के बाद भी कषाय रस का प्रयोग ज्वर में नहीं करना चाहिए, मतलब ये व्याधि प्रत्यनीक नहीं है। क्यों नहीं है? पित्त श्लेष मतलब दोष प्रत्यनीक है, फिर भी वो ज्वर में उसका प्रयोग नहीं करना चाहिए। कौन से ज्वर में नहीं करना चाहिए? नवज्वर। नवज्वर में उसका प्रयोग नहीं करना चाहिए। क्यों? मलस्तंभात, वो मलों का स्तंभन करता है, मतलब दोषों का स्तंभन करता है, और दोषों का स्तंभन करने के कारण वो विषम ज्वरम कुरुते, विषम ज्वर की उत्पन्न उत्पत्ति करता है। इन एडिशन टू दैट अरुचि, वृल्लास, हिद्मा, आध्मान इत्यादि उपद्रव भी उत्पन्न कर देता है। मतलब कषाय रस दोष प्रत्यनीक है, इसलिए हमने कफ और कफ पित्त ऐसी अवस्था में प्रयोग किया तो मलों का स्तंभन करेगा। मलों का स्तंभन करने के कारण वो विषम ज्वर और अन्य अरुचि इत्यादि उपद्रवों का निर्माण करेगा। ऐसा क्यों होता है? अष्टांग संग्रह में इसका वर्णन ज्यादा तरह से विषम ज्वर और अन्य उपद्रव कैसे उत्पन्न हो जाते हैं इसका वर्णन किया गया है। न चवन्ते न पच्यन्ते कषायाः स्तंभिता मलः, जो स्तंभित मल है वो कषाय रस से चवित भी नहीं होते और पाचित भी नहीं होते, वैसे के वैसे पड़े रहते हैं। तिर्यकगता विमार्गा वर्धयन्ति अपि ते ज्वरम, और वो अगर तिर्यक और विमार्ग हो गए तो क्या करते हैं? ज्वर अत्यधिक बढ़ा देते हैं। बहु आम कफत्वात् शूल आनाधिकान अपि। और बहु आम और बहु कफ इस अवस्था के कारण वो शूल आना इत्यादि उपद्रव उत्पन्न कर देते हैं। स्तंभ हो जाता है तो पचन भी नहीं होता है और चवन भी नहीं होता है और तिर्यक और विमार्ग होकर के वो ज्वर को बढ़ाते हैं और शूल आना है इत्यादि उत्पन्न लक्षण उत्पन्न कर देते हैं। लेकिन इसमें उत्पन्न होने वाला सबसे महत्वपूर्ण उपद्रव कौन सा है? तो विषम ज्वर है। तो विषम ज्वर वो क्यों उत्पन्न कर देते हैं? कषाय रस का पान कर दिया तो मल का स्तंभन हो गया। तो मल का स्तंभन हो गया तो वो कोष्ठ अप्रतिपन्न वैसे ही उसमें पड़ी, पड़े रह गए। उसका पाक पूरी तरह से नहीं हो गया। पाक पूरी तरह से अगर नहीं हो गया तो संधि स्रोतो लीन, वो स्रोतस और संधि में लीन हो करके रहेंगे। उसके बाद क्या हो जाएगा? कषाय पान विहित वेग, अशक्तत्व। और कषाय पान हम कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो दोषों पर उसका असर होगा, और दोषों का असर होने के बाद वो क्या हो जाएँगे? अशक्तत्व, दोषों को अल्प मात्रा में अशक्तत्व हो आ जाएगा, मतलब उनका बल कम हो जाएगा। तो ज्वर तो उत्पन्न नहीं करेंगे, लेकिन वो क्या करेंगे? स्रोतसों में लीन हो करके रहेंगे, और स्रोतसों में जब वो, वो लीन हो करके रहेंगे तो अन्य किसी भाव से बल प्राप्त होने की अपेक्षा करेंगे और वो विषम ज्वर उत्पन्न करेंगे। इसलिए कषाय पान का, कषाय पान का आई मीन कषाय रस के क्वाथों का प्रयोग यहाँ नहीं करना चाहिए। अब ये कितने दिन तक करना चाहिए? जैसे हमने पहले मत मतांतर है, उसके मत मतांतर की चर्चा यहाँ अंततः की गई है। सप्ताहात औषधम केचित आहुः अन्ये दशाहतः केचित लघ्वन्न प्रतिभुक्तस्य योज्यम आमोल्बणेन तु। कुछ लोगों का कहना है कि सात दिन के बाद, मतलब छह दिन तक आहार से उसका अग्नि प्रदीप्त किया तो सात दिन के बाद उसको औषध देने की आवश्यकता है। कुछ लोगों का केचित आहु मैं केचित अन्य आहु दशाहतः, अन्य कुछ लोग आचार्य ऐसे हैं जो कहते हैं कि नहीं छह दिन से नहीं, दस दिन के बाद कषाय का प्रयोग करना चाहिए। केचित लघ्वन्न प्रतिभुक्तस्य, कुछ लोग ऐसे कहते हैं कि लघ्वन्न प्रतिभुक्त मतलब संसर्ग से अग्नि जब प्रदीप्त करेंगे तो ऐसा करने के बाद कषायों का प्रयोग करना चाहिए।
और ये तीन मत प्रतिपादित करने के बाद योज्यम आमोल बने न तो तो अपना मत प्रतिपादित करते हैं तो अपना मत क्या प्रतिपादित करते हैं? सात दिन में करना है, दस दिन में करना है, संसर्जन क्रम के बाद करना है, क्या करना है वो बाद में देख लेंगे, लेकिन एक बात बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, आमोल बने न तो जब तक सामावस्था है तब तक किसी भी औषध का प्रयोग नहीं करना चाहिए। मतलब औषध का प्रयोग कब करना चाहिए? आम उल्बण नहीं है उस अवस्था में, मतलब आम अत्य, जैसे हमने यहाँ देख लिया, देख लिया था कि हम्म, क्या शब्द था वो, पक्वप्राय, पक्वप्राय ऐसी अवस्था जब उत्पन्न हो जाती है, मतलब आम अत्यधिक मात्रा में पच गया और अत्यधिक अल्प, अल्प, अत्यल्प मात्रा में शेष है, ऐसी अगर स्थिति है, या पूर्णतः निराम अवस्था प्राप्त हो गई है, ऐसी अगर स्थिति है तो ही कषायों का प्रयोग करना है। क्योंकि क्या है, पूरी तरह आम, पूरी तरह से आम अगर पच गया है तो जो कषायों का वर्णन किया है, कषायो दोष शेषस्य पाचनः शमनोथवा, तो पाचन शब्द निरर्थक हो जाएगा। तो इसीलिए पूरी तरह से सिर्फ निरामावस्था में ही कषायों का प्रयोग करना चाहिए, ऐसा नहीं है। पक्व प्राय जब दोष आ जाएंगे, उस अवस्था में जब दोष उपस्थित होंगे, तब अल्प आम का पचन करने के लिए और दोषों का शमन करने के लिए हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो हमारा जो सिद्धांत, उसका जो सिद्धांत है, उसकी उन्होंने पुष्टि करने के लिए उदाहरण दिए। तीव्र ज्वर परीतस्य द्वेष दोष वेगोदये यतः दोषे अथवा अतिनिचिते तंद्रास्तैमित्य कारणी अपच्यमानं भैषज्यम भूयः ज्वलयति ज्वरम। पहले ही ज्वर में क्या, तीव्र ज्वर युक्त रुग्ण, मतलब तीव्र ज्वर है और रुग्ण उससे पीड़ित है। दोष वेगोदय, दोषों के वेग का उदय है, उसके भिन्न भिन्न अर्थ निकाले जाते हैं। साम दोषों का वेग, उससे वेग, उससे वो पीड़ित है, या पाचन के लिए जो औषध दिया है उसका वेग, उससे वो पीड़ित रुग्ण है। इन एडिशन टू दैट, दोषे अथवा अति निश्चित है, अत्यधिक मात्रा में दोष निश्चित है, निश्चित है, संचित है। इन दो तीन अवस्थाओं के कारण पहले से ही रुग्ण तंद्रास्तैमित्य आदि लक्षणों से पीड़ित होता है। उस अवस्था में अगर हमने भैषज्य का प्रयोग किया और वो भेषज अपाचित अवस्था में रह गया तो क्या हो जाएगा? भूयः ज्वलयति ज्वरम, वो अत्यधिक मतलब जो लक्षण उत्पन्न ज्वर के कारण हुए हैं उनको बढ़ावा देगा। भूयः ज्वलयति ज्वरम, ज्वर को अत्यधिक प्रज्वलित करेगा, मतलब उसके लक्षण अत्यधिक तीव्र हो जाएंगे। तो कम से कम इतना तो ना करे।
इसीलिए इस अवस्था में कषाय का पान नहीं करना चाहिए। सो, कब नहीं करना चाहिए तो बता दिया, तो अब कहाँ करना चाहिए? मृदुर्ज्वरो लघुर्देहः चलिताश्च मला यदा अचिरज्वरितस्य अपि भेषजम योजयेत तदा। कब भेषज का प्रयोग करना चाहिए? तो यहाँ भेषज का प्रयोग करना चाहिए कब? मृदुर्ज्वरो, ज्वर जब मृदु हो जाएगा, मतलब क्या? उसके उपद्रव मतलब उसके लक्षण कम हो जाएंगे, उसके उपद्रव मतलब उसके लक्षण मर्यादित हो जाएंगे। लघुर्देह, देह लघु हो जाएगा मतलब आमावस्था कम हो गई। चलिताश्च मला यदा, जो चिपके हुए मल है वो चलित हो गए हैं, ऐसी अगर स्थिति है तो मतलब फिर से कषाय से आम उत्पत्ति की शंका अत्यल्प है ऐसी अवस्था में। अचिर ज्वर से अपि, ज्वर अचिर है ऐसी भी अगर स्थिति है, अचिर का मतलब छह दिन प्राप्त नहीं हुए हैं, सात दिन प्राप्त नहीं हुए हैं, ऐसी भी अगर अवस्था है तो उस अवस्था में आप कषाय का प्रयोग कर सकते हैं। मृदुर्ज्वरो लघुर्देहः चलिताश्च मला यदा अचिरज्वरस्य अपि, मतलब छह दिन तक रुकने की आवश्यकता है नहीं, छह दिन ही रुकना है ऐसा भी नहीं, लेकिन छह दिन के बाद करना ही है ऐसा भी नहीं। So what is important, this particular अवस्था is more important. Arun Dutt ने इसका स्पष्टीकरण करते हुए एक वाक्य लिखा है, व्याध्यवस्था कालतः गरीयसी। छह दिन में यह करना है, दस दिन में यह करना है, आठ दिन में यह करना है, पंद्रह दिन में यह करना है, that is not at all important. व्याधि की जिस अवस्था में वो उपक्रम करना है वो अवस्था वो काल से अधिक महत्वपूर्ण है, इसलिए जब वो अवस्था प्राप्त हो जाएगी तब हमें उस उपक्रम का प्रयोग करना चाहिए। So here will stop for today. So जहां तक ज्वर का जित मतलब बेसिक, बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ Jwara Chikitsa यहां तक पूरे हो गए। In next session we will start with the different yoga.
धन्यवाद सर। अ, कुछ प्रश्न है वो आपको उसका उत्तर थोड़ा दे देंगे। अ, रोगी में दोषों की गति ऊर्ध्व अपर साइड है, वमन ही देना है, किंतु रोगी गर्भिणी या ओल्ड एज है तो कैसे मैनेज कर सकते हैं?
तो उसको
अ, उस कंडीशन में वमन ना देखकर क्या चिकित्सा सूत्र कर सकते हैं?
नहीं देना है और वमन नहीं देना है, वो अवाम्य हो गई ना, गर्भिणी अवस्था है तो वो अवाम्य हो गई। अगर वो अवाम्य हुए तो वमन नहीं देना चाहिए, शमन ही करना चाहिए, शोधन की ओर नहीं जाना चाहिए। शोधन के लिए वो अवस्था अगर अर्ह नहीं है तो शोधन की ओर नहीं जाना चाहिए।
ओके। आ, आ, दूसरा सवाल ये है पित्त ज्वर में शुंठी सिद्ध जल का सेवन कर सकते हैं क्या?
नॉट इंडिकेटेड, क्योंकि वहां क्या बताया गया है, औष्ण्य कम करने वाला और पाचन करने वाला, ऐसे कुछ द्रव्य की आवश्यकता है। अगर शुंठी सिद्ध जल हम पित्त ज्वर में प्रयुक्त करेंगे तो जो दोष उष्ण जल पान से उत्पन्न होने की शंका है वही दोष शुंठी सिद्ध जल से भी उत्पन्न हो जाएगा। तो हमने नया क्या किया? हमने कुछ नहीं नया किया। जो दोष है वो वैसे कि वैसे रह गया। अगर उस दोष को दूर करना है तो तिक्त रस की आवश्यकता है। ओके, पाचन और शीत ऐसे द्रव्य की आवश्यकता है, इसलिए वो तिक्त रस के द्रव्यों की ओर चले गए हैं। शुंठी तिक्त और पाचन ऐसे नहीं है, कटु और पाचन है।
ओके सर। रक्तपित्त में यदि आम संचिति हो तो उष्णदिक उष्णोदक दे सकते हैं क्या या नहीं?
We will discuss it in रक्तपित्त, वहां उसके बारे में चर्चा की गई है।
ओके सर।
उसका अधिकरण ही बदल गया ना। लेकिन अगर ज्वर में रक्तपित्त जैसी अवस्था उत्पन्न हो जाती है तो उष्णोदक के बजाय षडंगोदक इज बेटर ऑप्शन. अगर मैं ठीक है, अगर विषय निकल ही गया है तो आप अगर रक्तपित्त में देख, देखेंगे तो वहां उन्होंने षडंगोदक शुंठी वर्जित बताया गया है। मतलब षडंगोदक में से भी शुंठी को निकाल करके सिर्फ तिक्त रस वाले द्रव्यों का प्रयोग किया है। तो रक्तपित्त में ऊर्ध्व अवस्था है तो शुंठी तो बिल्कुल नहीं चलेगी और उष्णोदक भी नहीं चलेगा।
शूल शूल के कारण अगर आम की वृद्धि कैसे होगी?
शूल के कारण
आम की वृद्धि कैसे होगी?
आम के कारण शूल की वृद्धि मैंने बताया, शूल के कारण आम की वृद्धि नहीं बताया। मतलब आम से अवरोध उत्पन्न हो जाएगा, प्राय ज्यादातर शूल की अवस्थाएं जो है वो मार्गावरोध जन्य है। सो आम से अगर मार्ग अवरुद्ध हो जाता है तो शूल की वृद्धि हो जाएगी। शूल से आम की वृद्धि ऐसा नहीं बोला, आपने शायद गलत सुना होगा। और अगर मैंने बोलते वक्त ऐसा कुछ शब्द का प्रयोग किया है तो प्लीज करेक्ट इट।
Okay
शूल के कारण आम की वृद्धि नहीं होगी, आम के कारण शूल की वृद्धि होगी।
okay. Next question, viral and bacterial fever वायरल एंड बैक्टीरियल फीवर में दो तीन दिन तक ट्रीट ना करने पर ब्रेन तक फीवर चला जाता है, फॉर एग्जाम्पल इंसेफेलाइटिस, तो इस फीवर में लंघन और काल का क्या विचार करना चाहिए?
हमारा निदान अगर ज्वर व्याधि है तो इस दिशा में हमें जाने की आवश्यकता है। एक बहुत सारी गड़बड़ हम करते थे कि जब रुग्ण संताप लेकर के आता है, मतलब थर्मामीटर देखता है और वो टेम्परेचर दिखाता है, तो हमारे पास आता है और हम तुरंत उसका निदान ज्वर कर देते हैं। दिस इज द मोस्ट, क्या बोलते हैं, सबसे महत्वपूर्ण गलती है कि हम वो जब टेम्परेचर ज्यादा है तो ज्वर उसका निदान कर देते हैं। ऐसा कभी नहीं होता है। अगर आपका निदान ज्वर व्याधि है तो इसी दिशा में आपको काम करने की आवश्यकता है, वो वायरल हो, बैक्टीरियल हो और कुछ अवस्था में हो। ओके। और अगर आपका निदान ज्वर व्याधि नहीं है, संताप सिर्फ एक लक्षण है और व्याधि भिन्न ही है, तो उस भिन्न व्याधि की अवस्था के अनुरूप आपको चिकित्सा करनी है। उस वक्त अगर लंघन उस व्याधि के अधिकरण में नहीं है तो लंघन नहीं करना चाहिए। इट इज नॉट मैंडेटरी कि ईच एंड एवरी पेशेंट जब रेज्ड टेम्परेचर लेके आता है, इस मैंने मैं मैं पर्पजली इसका प्रयोग कर रहा हूँ, रेज्ड टेम्परेचर, तो हर वक्त हमें लंघन ही करना चाहिए, ऐसी स्थिति नहीं है। ट्राई टू अंडरस्टैंड ज्वर व्याधि एंड ज्वर लक्षण। If jwara vyadhi is there, langan is needed. If jwara lakshan is there, there your chikitsa will be designed according to the vyadhi. Okay?
Okay. Uh, next question. Uh, most of the times there is jwar, but Agni is good and patient has Shuddha, so what food to give in such avastha?
अरे बताए गए हैं ना इतने सारे। अगर वो ऐसी अवस्था है तो मोस्ट प्रोबेबली ज्वर व्याधि नहीं है, अन्य किसी व्याधि में ज्वर की उत्पत्ति हुई है। अगर ऐसी स्थिति है तो पेयादि जो इतने सारी पेया और अन्य उपक्रम सॉरी आहार्य द्रव्य बताए गए हैं, उनमें से उस अवस्था में जो योग्य हो उसका प्रयोग आप कर सकते हैं।
Uh, वालुका पोटली स्वेद और कोल्ड स्पॉन्जिंग की अवस्था कैसे डिसाइड करेंगे?
कोल्ड कोल्ड स्पॉन्जिंग तो ज्वर में बताया ही नहीं गया है, so it is not at all, मतलब वो करना ही नहीं है। और वालुका पोटली स्वेद की अवस्था तो स्व उदर्द वगैरह जो अवस्था बताई, उदर्द आदि लक्षण है, संधिशूल आदि लक्षण है और वात कफ प्रधान ज्वर है, ऐसी अगर स्थिति है तो हम उसमें उसका प्रयोग कर सकते हैं।
रोगी को मंद मंद ज्वर प्रतीत होता है किंतु ऑल रिपोर्ट्स नॉर्मल रहती है। क्या चिकित्सा सूत्र प्लान कर सकते हैं? केवल संताप संताप प्रतीति होता है।
हो सकता है संताप प्रतीति हो जाती है, तो संताप की चिकित्सा करने मतलब संताप क्यों है इसके बारे में सोचना चाहिए। लेकिन ज्वर में भी अगर दोष अल्प है तो ऐसा कभी-कभी हो जाता है, तो अल्प दोषम की चिकित्सा करनी चाहिए। ओके, मतलब मंद मंद ज्वर रहता है तो सिर्फ ज्वर ही होगा ऐसी स्थिति नहीं है। अन्य भी धातु क्षयजन्य अवस्थाएँ हैं जहाँ मंद मंद ज्वर रहता है। तो अगर ऐसी स्थिति है और निराम अवस्था है तो डायरेक्टली संतर्पण की ओर जाना चाहिए। और अगर दोष अल्प है इसीलिए ज्वर उत्पन्न हुआ है, मतलब पूर्ण रूप में ज्वर उत्पत्ति नहीं हो रही है और कम मात्रा में, अल्प मात्रा में ज्वर उत्पन्न होता है, ऐसा ऐसा अगर हमारा निदान है तो इसी चिकित्सा सूत्र का अनुसरण करना चाहिए।
ओके। सभी ज्वर आम पच्यमान निराम ये अवस्था प्राप्त करके ही काम होती है क्या? लंघन स्वेदन एक्सेट्रा ट्रीटमेंट ज्वर की अवस्था इस अवस्था से लेके जाते हैं क्या?
नहीं नहीं, इस अव, ये उपक्रम जो है जिस अवस्था में रुग्ण आपके सामने उपस्थित होगा उस अवस्था से आगे की उप आगे के उपक्रम करने चाहिए। इसीलिए वह यथावस्थम क्रमेण वा, वो अगर डे वन आपके सामने आता है तो क्रमशः सभी उपक्रमों का अवलंबन करना चाहिए। और अगर वो इस अवस्था मतलब भिन्न भिन्न अवस्था में आ जाता है, किसी अगली अवस्था में आ जाता है, तो उस अवस्था में जो उपक्रम युक्त है उसका प्रयोग करना है। So it is not mandatory कि ऑलवेज लंघन से ही हमें शुरुआत करनी है।
ओके सर. टेम्परामेंट नॉर्मल रहता है।
टेम्परेचर हो,
प्रेगनेंसी प्रेगनेंसी में ज्वर का क्या चिकित्सा सूत्र है?
क्या चिकित्सा सूत्र है? मतलब यही चिकित्सा सूत्र है। सिर्फ गर्भिणी के लिए जो उपक्रम युक्त नहीं है उनका प्रयोग नहीं करना चाहिए। गर्भिणी अवस्था में जो भिन्न भिन्न व्याधियों का वर्णन किया है वहां पहला सूत्र क्या है, उन वहां चिकित्सा सूत्र में तो बदलाव है ही नहीं। उस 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 व्याधि के जो जो चिकित्सा सूत्र है, चिकित्सा सिद्धांत है, उनका ही अनुसरण गर्भिणी अवस्था में ही करना चाहिए। सिर्फ उसमें से जो उपक्रम ऐसे है कि जिसके लिए गर्भिणी अनर्ह है उनको वहाँ नहीं करना चाहिए, उतना ही है। जैसे हमने अभी देख लिया है कि वमनम वमनार्हस्य, तो गर्भिणी वमन के लिए अनर्ह है, तो वमन की अवस्था उसमें उत्पन्न हो गई, फिर भी हम वमन नहीं करेंगे, वो गर्भिणी है इसलिए। तो चिकित्सा सूत्र तो वही रहेगा, सिर्फ तीक्ष्ण औषध, तीक्ष्ण उपक्रम हम गर्भिणी की सुकुमार अवस्था को ध्यान में रखते हुए नहीं करेंगे।
ओके, थैंक यू सर, इतने ही क्वेश्चंस थे। धन्यवाद सर इस ज्ञानपूर्वक व अमूल्य लेक्चर के लिए, और अगले सत्र में ज्वर चिकित्सा के आगे के भाग का अध्ययन किया जाएगा। Samhitabodh के साथ जुड़े रहने के लिए चैट बॉक्स में व्हाट्सएप की लिंक शेयर की गई है, और यदि आपके पहले की कुछ लेक्चर सुनने रह गए हो तो Samhitabodh के यूट्यूब चैनल के लिंक में सुन सकते हैं। धन्यवाद।